सो okay, हम जो है अब ये रिकॉर्डिंग चालू हो चुकी है और आज का क्वेश्चन आंसर सेशन हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। और जैसा कि रिक्वेस्ट है रविंद्र वाघमारे का, हमारा जो डे वन का सेशन था लाइफ एंड बिजनेस मल्टीप्लायर का, उसका डे वन का जो सेशन था टोनी रॉबिन्स का यूपीडब्ल्यू, उसका हम लोग एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो एक एक करके जैसा स्लाइड आएगा आप लोग सब उस स्लाइड को देख करके और आ, आ, जो है ये हम समझेंगे। हमने क्या क्या किया था, हमने एनर्जी और मोशन की बात की थी कि जिस तरीके से फिजिकल स्टेट का मेंटल स्टेट का फिजिकल स्टेट पे असर पड़ता है, उसी प्रकार से फिजिकल स्टेट का भी मेंटल स्टेट पे असर पड़ता है। तो इसलिए अगर हमको हमारा मेंटल स्टेट चेंज करना है, अगर हम हमको हमारी मेंटल एनर्जी चेंज करना है, तो फिजिकल एनर्जी चेंज करके, फिजिकल पोजीशन चेंज करके हम मेंटल एनर्जी जो है वो चेंज कर सकते हैं। इस टॉपिक से हमने शुरुआत की थी कि एवरीथिंग is energy और जो भी है वो एनर्जी हम जब अपनी मेंटल एनर्जी उस लेवल तक लेकर के जाते हैं जहां तक हमको पहुंचना है, तो वो रियलिटी भी फिजिकलिटी में, फिजिकल सेंस में वो रियलिटी हमारे लाइफ में जो है वो आ जाती है। तो अगेन जो हमने समझाने की कोशिश की थी वो ये की थी कि हमको हमारे मेंटल लेवल को, हमारे मेंटल फ्रीक्वेंसी को उस लेवल तक लेकर के जाना है जहां पर जो रियलिटी हम चाहते हैं। डेफिनेटली हम लोग आज जिस रियलिटी में हैं उसी ऊपर की रियलिटी में हम चाहते हैं। तो हमारी मेंटल फ्रीक्वेंसी, हमारी थिंकिंग, हमारी तैयारी, सब कुछ जिस लेवल तक हम जाना चाहते हैं उस लेवल तक हम लेकर के जाते हैं। तो चूंकि मेंटली हम उस लेवल तक गए हैं तो फिजिकली भी वो रियलिटी हमारी लाइफ में आ जाती है। एनर्जी की ये आ, आ, जो है खासियत रहती है। और जिस प्रकार से है, जिस प्रकार से जिस प्रकार से इमोशंस का बॉडी पे असर पड़ता है, उसी प्रकार से बॉडी के मोशन का भी जो है वो इमोशंस पे असर पड़ता है। इसीलिए जॉगिंग करने के बाद में अच्छा लगता है, इसीलिए एक्सरसाइज करने के बाद में अच्छा लगता है, इसीलिए जब हम कोई फिजिकल एक्टिविटी करते हैं तो उसका हमारे मेंटल पे भी असर पड़ता है, because highest energy always wins. ठीक है, तो एनर्जी एनर्जी जनरेशन किस प्रकार से होती है ये हमने आ, एक डायग्राम के माध्यम से सीखा था। वो यहाँ पे इसके सीखा था कि सोर्स ऑफ एनर्जी जो है माइंड का जब एक्शन होता है, ठीक है, और बॉडी, सोर्स ऑफ एनर्जी दो रहती है, माइंड की एनर्जी और बॉडी की एनर्जी। माइंड का एक्शन यानी सोचना, ऐसे लोगों के बीच में रहना, मेंटल एनर्जी, और बॉडी की एनर्जी रहती है जो एक्शन, जो फिजिकल एक्टिविटी हम करते हैं, उससे हमारे थॉट्स और बिलीफ्स अफेक्ट होते हैं। ठीक है, और थॉट्स और बिलीफ्स जब अफेक्ट होते हैं तो उससे हमारे डिसीजंस अफेक्ट होते हैं, जिससे हमारी वापस ये एनर्जी या तो पॉजिटिवली बढ़ सकती है या नेगेटिवली घट सकती है।
ठीक है? तो जैसे थॉट्स एंड बिलीफ्स इंप्रूव होंगे तो ये माइंड और बॉडी की एनर्जी भी बढ़ेगी, तो फिर एक्शन भी बढ़ेगा, तो थॉट्स और बिलीफ और डिसीजंस और बेहतर होंगे तो और एनर्जी बढ़ेगी। इस प्रकार से ही चलता रहता है। और ये जब हम लगातार करते रहते हैं तो फिर ये अल्टीमेटली हमारी बन जाती है हैबिट। यहाँ पे जैसे हमको दिख रहा है, ये अल्टीमेटली हमारी बन जाती है हैबिट। तो ये डायग्राम के माध्यम से हमने इसको सीखा था और ये बार बार रिवायरिंग रिवायरिंग जो है वो होते रहता है। ठीक है? तो emotion is created by motion. और मेंटल एनर्जी कहाँ से आती है? हमारी लैंग्वेज और मीनिंग से, फिजियोलॉजी है हमारे बॉडी का स्टेट, और किस चीज पे हम फोकस करते हैं, कैसे लोगों के बीच में रहते हैं, कैसी किताबें पढ़ते हैं, क्या हमारा फोकस है। तो emotion is created by motion के बाद में, और फिर ये हाई पावर पोज, जिस प्रकार से हम खड़े रहते हैं, जिस प्रकार से हम बात करते हैं, जिस प्रकार से हमारी बॉडी लैंग्वेज रहती है, उस हिसाब से हमारा मेल हार्मोन जो टेस्टोस्टेरोन लेवल जो अचीवमेंट के लिए जरूरी है वो बढ़ता है, स्ट्रेस हार्मोन वगैरह जो है वो कम होता है, और रिस्क लेने की हमारी कैपेसिटी, कुछ बड़ा काम करने की कैपेसिटी, चांसेस लेने की कैपेसिटी हमारी बढ़ती है। फिर हमने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ क्या है उसके ऊपर में डिटेल में डिस्कशन किया था, और हमने कहा था कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ जो है वो फिजिकली हमारी किस तरह की हमारी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ दिखेगी, फिजिकली मैं कैसा रहूँगा, मेंटली कैसा रहूँगा, इमोशनली कैसा रहूँगा और स्पिरिचुअली मैं कैसा रहूँगा। ये हमने आ, जो है ये आ, इसका एक लिस्ट हमने बनाई थी, ठीक है। और उसके बाद में हमने फिर तीसरे क्वेश्चन में हमने डिसाइड किया था कि कौन सी चीजें आज मेरी लाइफ में ऐसी कौन सी चीजें जो मुझे रोक सकती हैं, फिजिकल जो मैं अचीव करना चाहता हूँ, यहाँ पे जो अचीव करना चाहता हूँ, कौन सी मेरी फिजिकल और फाइनेंशियल आदतें हैं जो मुझको रोकेंगी वो अचीव करने से, कौन सी मेरी मेंटल आदतें हैं जो मुझे रोकेंगी, कौन सी मेरी इमोशनल आदतें हैं, रिलेशनशिप्स की आदतें हैं जो मुझे रोकेंगी, और स्पिरिचुअल, जब हम आ, इस दुनिया से जो मेरी स्पिरिचुअल आदतें हैं, जो लॉन्ग टर्म इफेक्ट जो होता है, वो मेरी कौन सी आदतें हैं जो मुझे रोक सकती हैं वो पाने से जो मैं पाना चाहता हूं, ठीक है। और उसके लिए कि कहीं कोई रोक न दे, मैं क्या चेंजेस अपनी लाइफ में लाऊँगा, मेरे डेली रिचुअल्स में जो डे टू डे जो काम करता हूं, सोचता हूं, वो क्या चेंजेस लेके आऊँगा, घर पे कौन सी चीजें will start, क्या चीजें मैं करना शुरू करूँगा। मैं उम्मीद करता हूं साथ ही साथ आप अपने नोट्स भी देख रहे हैं जो उस दिन आपने बनाए थे, ठीक है ना, अपने नोट्स भी आप देखते रहिए। अपने कार्य क्षेत्र में कौन-कौन सी चीजें मैं करना शुरू करूँगा, और अपने सोसाइटी मतलब अपने आसपास के सोशल एनवायरनमेंट में मैं कौन-कौन सी चीजें करना शुरू करूँगा और कौन-कौन सी चीजें करना बंद करूँगा, ठीक है। घर में क्या-क्या चीजें मैं करना अब से जो मैं गलत चीजें करता था वो मैं बंद करूँगा।
कार्य क्षेत्र में कौन सी चीजें करना बंद करूँगा और अपने सोशल एनवायरनमेंट में कौन सी चीजें करना बंद करूँगा, ठीक है। क्योंकि जो हम डिसीजन लेते हैं, ठीक है, जो हम डिसीजन लेते हैं, जैसे एक मिनट, ये जो हम जैसे डिसीजन लेते हैं, ये जैसा सोर्स ऑफ एनर्जी, ये जैसा हम डिसीजन लेते हैं, इसके ऊपर में पूरा हमारा फ्यूचर जो है हमारे डिसीजंस के ऊपर में डिपेंड करता है, राइट। पूरा हमारा फ्यूचर हमारे डिसीजंस के ऊपर में, it is the moments of decision that your destiny, destiny मतलब हमारा फ्यूचर जो है वो बनता है, ठीक है। फिर मेरा अकाउंटेबिलिटी पार्टनर कौन रहेगा, तो आपके अकाउंटेबिलिटी पार्टनर कौन रहेंगे जिनके साथ में आपको ये सब डिस्कस करना है। ये जो अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, मैं उम्मीद करता हूं आपने अपने अकाउंटेबिलिटी पार्टनर के साथ में जो जो आपने सीखा, जो लक्ष्मण ने आपको अकाउंटेबिलिटी पार्टनर बना के दिए थे, उनके साथ में फोन पे या जूम कॉल पर आ, आपने वो जो है डिस्कस किया होगा, तो अकाउंटेबिलिटी पार्टनर के साथ में वो सब पूरा डिस्कशन था। उसके बाद में तीन एसेंशियल्स कौन से हैं लाइफ के, ये तो मैं खैर फाइव पांच डे के कोर्स में भी जो है एक्सप्लेन करते रहता हूँ। कौन सा मेंटर, कौन सा मास्टरमाइंड आप चुनेंगे, और कंसिस्टेंसी, लगातार निरंतरता जो है वो बनी रहे। ट्रेनिंग का असर, क्यों लगातार ट्रेनिंग लेते रहना चाहिए? क्योंकि जब हम ट्रेनिंग लेते हैं तब इस लेवल पे रहते हैं, उसके बाद में हम नीचे उतर जाते हैं। इस पॉइंट पर जब हम नीचे आ जाते हैं, फिर से जब हम अगला सेशन ट्रेनिंग का अटेंड करते हैं, अगले थर्सडे को आते हैं अगला सेशन, तो हम और उठते हैं, और इस बार जब उठते हैं तो पिछले लेवल से ऊपर जाते हैं, और इस प्रकार से हमारा लेवल जो है हर रेगुलर निरंतरता से लगातार हमारा बढ़ता रहता है। सिर्फ चार परसेंट ऐसे लोग रहते हैं जो ना सिर्फ स्टार्ट करते हैं बट इंप्लीमेंट भी करते हैं, और कंसिस्टेंट एक्शन, ये ऐसा करने वाले लगातार ट्रेनिंग लेकर के अपने आप को अपग्रेड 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 करने वाले सिर्फ चार परसेंट लोग होते हैं। इसलिए चार परसेंट लोग ही जो हैं वो मेजर सक्सेस पाते हैं। फिर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ में जो छठवां क्वेश्चन हमारा था, ये मेरे टोम स्टोन पर मेरी जो समाधि रहेगी, मेरी समाधि में कौन सी तीन वर्ड्स लिखे रहेंगे, ये तीन वर्ड्स जो मेरे पूरे जीवन को प्रदर्शित करते हैं, ये हमने लिखा था। फिर उसके बाद में आ, ब्रेक के बाद में हमने ये ये वाला आ, ये किया था कि मेरा पोटेंशियल क्या है, मेरा एक्शन, मेरा पोटेंशियल जैसा है, मतलब मेरी जो काबिलियत है, मेरी काबिलियत जैसी रहेगी वैसा मेरा एक्शन और लैंग्वेज रहेगा। जितना मैं एक्शन लूंगा, हमने एक्शन की इंपॉर्टेंस की बात की थी, जितना मैं एक्शन लूंगा और लैंग्वेज भी एक तरह का एक्शन है, उतने मेरे बेहतरीन रिजल्ट्स मिलेंगे। जितने बेहतरीन रिजल्ट्स मिलेंगे उतनी मेरी बिलीफ और मेरी सर्टेनिटी और बढ़ती जाएगी, तो मेरी काबिलियत और बढ़ेगी। और ये तो ये सब जो है एक धीरे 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 जो है ये बढ़ते रहता है और रिजल्ट्स और मेरी काबिलियत जो है वो बढ़ती रहती है। तो अगर मुझे रिजल्ट्स बढ़ाना है, रिजल्ट्स बढ़ाना है तो मुझे क्या करना चाहिए? मेरे को अपने एक्शन पे काम करना पड़ेगा।
एक्शन बढ़ाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा? अपनी काबिलियत बढ़ानी पड़ेगी। काबिलियत बढ़ानी है तो क्या करना पड़ेगा? बिलीफ और सर्टेनिटी बढ़ानी पड़ेगी। तो हमने बात की थी कि हम शुरुआत कहाँ से करेंगे, तो हम शुरुआत करेंगे बिलीफ और सर्टेनिटी से। ये बढ़ेगा तो ये पूरा एक दूसरे को बढ़ाते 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 सक्सेस मोमेंटम हमारा बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। ठीक है। फिर एक था कि ब्यूटीफुल स्टेट ऑफ माइंड क्या होता है। ब्यूटीफुल स्टेट ऑफ माइंड यानी पॉजिटिविटी, ये सब आप ही लोगों ने शेयर किया था कि ब्यूटीफुल स्टेट ऑफ माइंड में positivity, happiness, peace of mind वगैरह वगैरह ये सब आता है। और सफरिंग स्टेट ऑफ माइंड में नेगेटिविटी, सैडनेस, ये सब चीजें जो है वो आती हैं। और हम लोग ये सफरिंग स्टेट से ब्यूटीफुल स्टेट में कैसे जा सकते हैं, ये हमने बातचीत की थी। ठीक है। फिर हमने सफरिंग स्टेट के तीन चार चीजें जो हमको सफरिंग स्टेट है कि किस चीज का लॉस होने का मुझे डर लगता है, कौन सी चीज मेरी कम हो जाएगी इसका मुझे डर लगता है, और कौन सी चीज कभी मुझे नहीं मिल पाएगी। ठीक है, इस बात का जो हमको डर लगता है जिसके कारण सफरिंग स्टेट आता है, वो आ, हमने लिस्ट बनाई थी और उसका अपोजिट इफेक्ट क्या रहेगा आ, वो हमने लिखने के लिए आ, कहा था। ठीक है ना। ब्यूटीफुल स्टेट ऑफ माइंड में, में जाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, तो उसके लिए हमने एक और चार्ट पे काम किया था, ये वाला जो चार्ट था। ठीक है, उसके पहले हम बात कर लेते हैं कि एक्शन का इंपॉर्टेंस क्या है। थॉट्स और फीलिंग्स जो है ये हमारा इंटरनल वर्ल्ड है और रिजल्ट्स जो है ये हमारा एक्सटर्नल वर्ल्ड है। ठीक है, ये इंटरनल वर्ल्ड और एक्सटर्नल वर्ल्ड के बीच में जो ब्रिज है ये है मैसिव एक्शन। तो मैसिव एक्शन जब हम लेते हैं, मैसिव एक्शन का मतलब ना सिर्फ डेली एक्शन, रेगुलर एक्शन, बहुत बड़ा एक्शन, बट मैसिव एक्शन मतलब चाहे जो हो जाए वो करना ही है। मैसिव एक्शन मतलब कम वॉट में, मैसिव एक्शन मतलब चाहे जो हो जाए ये करना ही है। ये मैसिव एक्शन से हम इंटरनल से एक्सटर्नल इफेक्ट तक चले जाते हैं और इससे हमारा विजडम जो है वो बढ़ता है। तो अगेन ये जो हमने बात की थी beautiful state of mind, so triggering factors क्या-क्या हैं, तो हम, हम जो है सफरिंग स्टेट ऑफ माइंड से ब्यूटीफुल स्टेट ऑफ माइंड तक कैसे आ सकते हैं। तो आप ही लोगों से पूछ पूछ करके, पूछ पूछ करके कुछ एग्जाम्पल्स मैंने, आ, हमने लिए थे। किसी को डर लगता है कि डिस्ट्रीब्यूटरशिप का मेरा लॉस हो जाएगा तो क्या होगा, किसी ने कहा कि मेरा हेल्थ का लॉस हो जाएगा तो क्या होगा, इस बात का डर लगता है, इस बात को सोच के नेगेटिविटी आती है। Loss of, less of impact, मेरा इंपैक्ट मैंने बताया था कि मेरा, मेरा जो डर है कि अगर स्टूडेंट्स के ऊपर में मेरा इंपैक्ट कम हो जाए तो क्या होगा, अर्ली डेथ हो जाए तो क्या होगा, लॉस ऑफ एम्प्लॉय हो जाए तो क्या होगा, जो अच्छा एम्प्लॉय है वो मेरा चला जाए तो क्या होगा, लॉस ऑफ अगर हॉबी के लिए टाइम नहीं मिला तो क्या होगा। इस प्रकार से आप सब पार्टिसिपेंट्स ने ये सब अलग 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 एग्जाम्पल्स जो है ये सब हमने डिस्कस किए थे। और ये ब्यूटीफुल स्टेट ऑफ माइंड में कैसे आना, इसका हमने टेक्निक डिस्कस किया था। तो यहाँ पर हमने जो हमको डर लगता है यहाँ पे ये लिखना है, दूसरा उसका अपोजिट इफेक्ट लिखना है। अगर डर लगता है कि बिजनेस रुक जाएगा तो इसका अपोजिट इंपैक्ट क्या होगा, एवर इंक्रीजिंग बिजनेस। ठीक है ना, ये इसको मैं थोड़ा सा कॉपी कर लेता हूँ। ओके, तो उसका अपोजिट इफेक्ट यहाँ पे हमको लिखना है। स्टॉपेज ऑफ बिजनेस का डर है तो अपोजिट इफेक्ट लिखना है, ever increasing business because I am diversifying and adopting new technology. जैसे फॉर एग्जांपल ये स्टेटमेंट हमको कैसे बोलना कि मुझे डर लगता है कि मेरा बिजनेस रुक जाएगा, पर मेरा बिजनेस हमेशा एवर इंक्रीजिंग रहेगा because I am constantly diversifying and adopting new technologies. अगर मुझे डर लगता है कि मेरे क्लाइंट्स कम हो जाएंगे तो मेरे को सेंटेंस कैसे बोलना है कि मुझे डर लगता है मेरे क्लाइंट्स कम हो जाएंगे पर मेरे एवर इंक्रीजिंग क्लाइंट्स रहेंगे because I am constantly online, क्योंकि because I am constantly doing online marketing and promotion. ठीक है, मुझे डर लगता है फाइनेंशियल क्रैश से, लेकिन मेरा कंटिन्यूअस कैश फ्लो रहेगा क्योंकि मेरा क्योंकि because I am continuously doing business growth, investment etcetera. तो ये जब सेंटेंस मैं अपने आप से बोलता हूं तो मेरी मेंटल एनर्जी कैसे मैं शिफ्ट कर सकता हूं, सफरिंग स्टेट से ब्यूटीफुल स्टेट में कैसे कर सकता हूं, ये टेक्निक जो है as the last part of the day ये हमने आ, ये, ये टेक्निक जो है ये हमने सीखी थी। सो, इस प्रकार से आ, क्या आप अभी जस्ट मिनट, हाँ, क्या आप ये एक्सेल शीट अभी देख पा रहे हैं? हम्म, इस प्रकार से हमने की थी। ट्रिगरिंग फैक्टर ये है, अपोजिट इफेक्ट ये है, तो फिर आ, ये इस प्रकार से ये हमने चार्ट अपना बनाया था, राइट। तो न्यू शेयर में let me get back to, तो ये हमने जो है ये आ, उसके बाद में राइट, तो ये हमारा डे वन था, ये हमारा डे वन था। डे टू पे हमने कहा था strategy sheet. So let me go day two का समरी अब मैं आपको दे देता हूं। डे टू का समरी मैं अभी आपको दे देता हूं।
Let me start the screen for day two, और day one Excel sheet. Okay, sorry, UPW day one screenshot, day one videos, Excel sheet. Hmm, okay, blank strategy sheet. Okay, strategy sheet blank. Okay, अब मैं आता हूं डे टू पे, जब हमने स्ट्रेटजी शीट की बात की थी। एक बार क्विकली हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। Let me start sharing the screen once again और स्ट्रेटजी शीट। ओके लक्ष्मण, अब मैं स्ट्रेटजी शीट दिख रही है अभी? Are you able to see the strategy sheet?
Yes sir.
हाँ, Okay okay okay.
Yes sir.
तो ये हो गई हमारी स्ट्रेटेजी शीट। तो स्ट्रेटेजी शीट जो है हमने बात की थी, हमने पहले शुरुआत में बात की थी कि स्ट्रेटेजी मतलब क्या, विजन मतलब क्या, मिशन मतलब क्या, ये सब हमने पूरी क्लैरिटी ले रही थी कि आ, आ, एक मिनट मैं उसका भी आ, पहले पावर पॉइंट उसका मैं ले ही लेता हूँ। स्ट्रेटेजी शीट पीपीटी, ओके चलिए स्ट्रेटेजी शीट पीपीटी मैं पहले शेयर कर लेता हूँ। स्ट्रेटेजी शीट पीपीटी, ओके चलिए ये हम पहले कर लेते हैं कि स्ट्रेटेजी शीट मतलब क्या। हमने कहा था मिशन, मिशन मतलब क्या, मिशन मतलब कोर पर्पस, मतलब राजनीति, मतलब मेरा वो काम जो जिंदगी भर चलता रहेगा, कभी खत्म नहीं होगा। मिशन एक डायरेक्शन रहता है, ये हमने समझा था। उसके बाद में विजन, विजन यानी जो एक दिन अचीव हो जाएगा, माउंट एवरेस्ट गोल, वो एक दिन एक बहुत बड़ा गोल जो एक दिन अचीव हो जाएगा और फिर मैं अपने अगले विजन की तरफ जाऊंगा, ये हमारा दूसरा वाला आ, था। फिर विजन के बारे में हमने डिस्कस किया था। उसके बाद कोर वैल्यूज, वो नियम जो मैं हमेशा जिनका पालन करता हूं, मेरा राजधर्म क्या है, वो नियम, वो कोर वैल्यूज जो हम हमेशा बताते हैं ना अपने आ, हमारे लाइफ चैंपियंस इकोसिस्टम के जो कोर वैल्यूज है कि हम हमेशा एक दूसरे की हेल्प करेंगे, हम हमेशा अपने जबान पे कायम रहेंगे, हम हमेशा फोर डी चारों डायमेंशंस में लगातार अपग्रेड होते रहेंगे, ठीक है। और चौथा कि हम हमेशा पॉजिटिव माइंडेड रहेंगे, हम हमेशा सॉल्यूशन माइंडेड रहेंगे। तो ये हमारे कंपनी की कोर वैल्यूज क्या-क्या है, ये हमने लिखी थी। उसके बाद हमारा ब्रांड प्रॉमिस, तीन चार वर्ड्स में ब्रांड प्रॉमिस, मैंने एग्जांपल दिया था मेरा अपना, मेरा ब्रांड प्रॉमिस है अपलिफ्टमेंट अश्योर्ड, Ajay Shesh के साथ में अगर आप समय बिताते हो, अपलिफ्टमेंट is assured. ये ब्रांड प्रॉमिस की हमने बात की थी। और उसके बाद में स्ट्रैटेजी, स्ट्रैटेजी शीट यानी रणनीति, हमारी रणनीति क्या है उसके बाद में क्या था, क्यों प्लानिंग हमको करना चाहिए, स्ट्रैटेजी क्यों बनाना चाहिए। स्ट्रैटेजी मतलब जो हम चेंज करना चाहते हैं, आज की स्टेट के कल की स्टेट में जाना चाहते हैं तो उसके लिए क्या चेंज करना पड़ेगा, ये सब स्ट्रैटेजी और विजन के बारे में ये सब हमने बात की थी। तो चलिए अब इसको मैं बंद करता हूं और अब मैं स्क्रीन शेयरिंग पर अब मैं रिवीजन के तौर पे अब इसमें आता हूं। हमने अपनी कंपनी का नाम यहाँ पर लिखा था, इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। ओके, हमने अपनी कंपनी का नाम यहाँ पर लिखा था और यहाँ पर हमने अपनी कंपनी का लोगो जो है वो यहाँ पर डाला था। हमने आज की हिस्टोरिक डेट लिखी थी, कंपनी का नाम लिखा था, स्ट्रेटेजी टीम, आपकी टीम के कौन-कौन से मेंबर्स हैं ये लिखा था। फिर पिछले साल, पिछले साल में हमारा, पिछले साल के थर्ड क्वार्टर में हमारा क्या टर्नओवर था और कितना प्रॉफिट था ये लिखने का था। और मैंने आपसे बोला था अभी अगर आपको याद नहीं है तो सेशन खत्म होने के बाद अपने अकाउंट्स डिवीजन से पूछ करके आप अपना टर्नओवर और प्रॉफिट पिछले साल का जो है लिख लेना, ताकि इस साल के टारगेट्स बनाने में हमको मदद मिले। उसके बाद में हमने स्ट्रेटेजी शीट में अपना कोर पर्पस लिखा था, कोर वैल्यूज लिखा था, हमारा माउंट एवरेस्ट गोल लिखा था, ठीक है। और ये ऑर्गेनाइजेशनल विजन कि हम अपनी वेबसाइट में डालेंगे, क्या करेंगे, और ये जो अपना कोर पर्पस कोर वैल्यूज हम कहाँ कहाँ पे डालेंगे, ठीक है ना। एक बुकलेट बना सकते हैं हम, बैक साइड अपने लेटर हेड पे लिखेंगे, हम अपने पैम्पलेट्स में लिखेंगे, पोस्टर्स दीवार पे चिपकाएंगे, ये काम कब तक हो जाएगा ये सब लिख करके, और यहाँ पर अपनी ब्रांड प्रॉमिस लिखनी थी। तो अगेन ये सिंपल चीजें हमने की थी। उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट जो पार्ट था वो था हमारा स्वॉट एनालिसिस। स्वॉट एनालिसिस यानी हमारी स्ट्रेंथ्स क्या है ये हमने लिखी थी। स्ट्रेंथ्स यानी हमारी ताकतें क्या हैं जिसको हमको कैप्चर करना है, सॉरी ताकतें जिसको हमको बढ़ाना है। वीकनेसेस क्या थी? वीकनेसेस हमारी वो कमजोरियां थी जिनको हमको कम करना है, ताकतों को बढ़ाना है, वीकनेस को कम करना है। ये एक्शन भी हमने किया था, याद है। फिर उसके बाद अपॉर्चुनिटीज, अपॉर्चुनिटीज वो है जो मार्केट में अवसर है जिसको हमको कैप्चर करना है। और फिर जो थ्रेट्स हैं, जो धोखे हैं, जो मार्केट में जो आ, खतरे हैं, धोखे हैं, कंपटीशन है, जो हमको हमको मार्केट में आगे चल के खतरा हो सकता है, हमारा बिजनेस डाउन हो सकता है, उसको हमको एलिमिनेट करना था। तो स्ट्रेंथ्स को बढ़ाना है, वीकनेसेस को कम करना है, अपॉर्चुनिटीज को कैप्चर करना है और थ्रेट्स को, खतरों को, धोखे को अपने को हटाना है। ये हमने डिस्कस किया था। फिर सेकेंड हाफ में हमने किया था कि हम आ, तीन साल का हमने छोड़ दिया था, हमने कहा था चूंकि ये पहली स्ट्रेटेजी शीट है तो सिर्फ एक साल का करना है। एक साल का यहाँ पर हमने अपना आ, एक साल का क्या डेट रहेगा, एक साल का हमारा टारगेट रहे क्या क्या रहेगा, टारगेट टर्नओवर यानी कमाई, हमारा कलेक्शन कितना रहेगा और हमारा प्रॉफिट कितना रहेगा, हम कौन से नए प्रोडक्ट्स लेकर आएंगे, कौन से नए ज्योग्राफिकल एरियाज में जाएंगे, कौन से नए डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स शुरू करेंगे, मतलब फ्रेंचाइज चालू करेंगे, नए डिस्ट्रीब्यूटर्स ढूंढेंगे, हमारी टीम में कौन कौन से नए मेंबर्स लेंगे और ब्रांचेस आउटलेट्स कितने रहेंगे, उसके लिए हमको क्या करना रहेगा, कब तक करना रहेगा और कौन हमारे टीम मेंबर करेगा, ये हमने डिसाइड किया था। और एक साल में अगर ये कर लेना है, ठीक है, तो उस हिसाब से इस क्वार्टर में, ये जो हमारा क्वार्टर है अभी जो अगली जो तिमाही है उसमें हमारा आ, ये जैसे हमने लिखा था अक्टूबर टू दिसंबर 31 2020, इस तारीख तक कितना, इस क्वार्टर में हम कितना रेवेन्यू कमाएंगे, कितना प्रॉफिट होगा, इसके लिए कौन से नए प्रोडक्ट लाइन लाएंगे, ज्योग्राफी, इसी का एक साल में अगर ये सब अचीव करना है तो एक तिमाही में क्या-क्या अचीव करना है, ये हमने डिसाइड किया था। अगेन उसके लिए क्या-क्या काम करना रहेगा, कौन करेगा, मैंने आपको बोला था कि आप अपनी टीम को लेकर के आइए और टीम के साथ में बैठ करके डिसाइड करें, टीम को खुद जिम्मेदारी लेने दीजिए। पर आप में से काफी लोग अपनी टीम को लेकर के नहीं आए थे, तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये सब फिर आपने अपनी टीम के साथ में डिस्कस किया होगा, ठीक है। और आ, ये पूरी स्ट्रेटेजी शीट आपने फिर अपनी टीम के साथ बैठ करके फाइनलाइज किया होगा। फिर मैंने कहा था अगले एक साल के लिए, अगले एक साल के लिए अपना एक नारा बना लीजिए, करेंगे या मरेंगे, वंदे मातरम, कोरबो लोड़बो जीतबो, इस प्रकार से हम एक नारा बना करके अपनी पूरी स्ट्रेटेजी शीट को, एक साल की स्ट्रेटेजी शीट और अगले क्वार्टर की स्ट्रेटेजी शीट, इस प्रकार से हम पूरी स्ट्रेटेजी शीट को फाइनलाइज करके उस पर काम शुरू करेंगे। और अब आने वाले समय में, अब ये एक साल का तो एक साल तक फिक्स हो जाएगा, अगले क्वार्टर में जब हम बैठेंगे, अब जब हम जनवरी में बैठेंगे, तब सिर्फ इस क्वार्टर में क्या-क्या हम अचीव कर सके, नहीं कर सके, और अब अगले क्वार्टर में क्या करना है, सिर्फ ये डिसीजन, सिर्फ ये वाले पार्ट में हमको चेंज करना पड़ेगा, बाकी ऊपर का सब सेम रहेगा। At the same time strengths weaknesses जो अगले क्वार्टर तक हमारी बदल जाएंगी, या एक साल में हमारी जो स्ट्रेंथ्स, आज जो स्ट्रेंथ्स है, एक साल के बाद में हमारी दूसरी स्ट्रेंथ्स रहेंगी, एक साल के बाद में हमारी दूसरी वीकनेसेस रहेंगी। हर कंपनी में कोई ना कोई वीकनेस रहती है। एक साल के बाद में हमारी फिर अपॉर्चुनिटीज दूसरी, दूसरे अवसर मिलेंगे और दूसरे थ्रेट्स जो है वो रहेंगे। इसलिए लगातार जब मीटिंग होती रहेगी, हमारा स्वॉट एनालिसिस और पूरी कंपनी एक पेज के ऊपर में जब आ जाती है, पूरी टीम मेंबर्स जब एक पेज के ऊपर में आ जाते हैं, तो सब लोग एक साथ जब काम करते हैं तो ये काम करने का सही तरीका होता है। ये हमने इन शॉर्ट ये स्ट्रेटेजी शीट का, तो ये दो दिन का लास्ट टू डेज़ का जो हमारा है, ये लास्ट टू डेज़ का पूरा समरी जो है, ये मैंने पिछले करीब 15-20 मिनट में आपको जो है वो समझाया था। और हमने कहा था कि इसको जब आप इम्प्लीमेंट करेंगे तो उससे रिलेटेड आपके जो है वो क्वेश्चंस रहेंगे, वो क्वेश्चंस हम लोग आ, कर पाएँगे। लास्ट वीक चूँकि मेरे डॉटर का एक इमरजेंसी ऑपरेशन रहा तो हम कर नहीं पाए, तो हमने आज फ्राइडे को डिसाइड किया था। तो अब ये दोनों से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चंस हैं, डे वन और डे टू से रिलेटेड आपके जो क्वेश्चंस अगर कुछ हैं, एक बार हमारा रिवीजन भी हो गया, तो अब आप हमसे, अब आप मुझसे आप पूछ सकते हैं। बाकी रेगुलर थर्सडेज पे तो हम लोग मिलते ही रहते हैं। तो यस, अब अगर आपको कुछ पूछना है तो मेरे से पूछ सकते हैं आप कि आपने जब इम्प्लीमेंट किया, आपने जब अपनी टीम से बात की, जब आपने वो पूरा उसको लिखन लिखना शुरू किया, तो उसमें आपको क्या-क्या चैलेंजेस आए, क्या आपने फेस किया? तो रविंद्र खेड़कर जी, वाघमारे जी, रणजीत, गुंजन, श्रीनिवास, विकी गौतम, आपके अगर कोई क्वेश्चंस हैं तो आप अभी पूछ सकते हैं।
Good morning sir.
Good morning Ravindra.
So sir SWOT analysis जो एस डब्ल्यू ओ टी था उसका एनालिसिस टीम मेंबर्स के साथ जब मीटिंग डन करवाया तो उसमें काफी सारी चीजें ओपन अप होना चालू हुआ।
ओके. हाँ। हम्म।
उनका वे ऑफ बीइंग, उनका काम को देखने का नजरिया, वो सारी चीजें उसमें कन्वर्सेशंस के थ्रू पता चलने लगी कि वो क्या सोचते हैं उनके काम के बारे में, क्या है।
जब जब तुमने अपनी टीम के साथ डिस्कस किया होगा तब एक कंप्लीटली अलग तस्वीर सामने आई होगी, राइट?
हम्म। यस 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 yes
है ना कि जब तुम टीम के साथ बात करते हो तुमको लगता है यार कितनी सारी चीजें हैं जो अब निकल के आ रही हैं, जो अभी तक चूँकि डिस्कशन ही नहीं हुआ था तो अभी तक वो बातें आई नहीं थी, राइट?
right right
ओके, तो कैसा एक्सपीरियंस रहा तुम्हारी टीम के साथ बात करके?
आई आई नहीं थी। तो uh, मैंने सर बिजनेस को नहीं बट एस डब्ल्यू ओ टी ना लाइक uh, काम, पर्सनल एटीट्यूड, उसमें uh, काम के साथ साथ क्या अपॉर्चुनिटीज है उसके बारे में डिस्कस किया।
हाँ।
Then Threats के बारे में काफी कुछ अच्छा निकला उसमें से कि अगर काम कर रहे हो तो खुद को या अपने काम को क्या धोखे दे रहे हो।
okay. हाँ। हाँ।
सो, मेरे सैलून में इसमें से कुछ चीजें ऑलरेडी मैं कर रहा था कि जैसे लॉरियल प्रोफेशनल या उनके टेक्निकल सेंटर्स में उनको भेजना, ट्रेनिंग करवाना, वो ट्रेनिंग लेके उसका इम्प्लीमेंट ही नहीं आ रहा था।
ओके।
तो वो चीज उनको फिर उस थ्रेड्स की वजह से या उस कन्वर्सेशन के वजह से रियलिटी में आना चालू हुआ। उनको समझने लगा कि हम लोग ट्रेनिंग तो लेते हैं बट आउटपुट कहाँ पे है।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो वो है क्या।
तो ये सारी चीज़ें डिस्कस होने के बाद धीरे धीरे जिम्मेदारियाँ जिम्मेदारियों का डिस्ट्रीब्यूशन उनको देना चालू हो चुका है।
Okay.
And final strategy sheet जो मेरा कंप्लीट होगा थ्री मंथ्स का, वो 16 या 17 तारीख को मेरा पूरा Team कुछ डिस्ट्रीब्यूशन है, कोई बाहर गया है तो वो आने के बाद पंद्रह तारीख के बाद वो हो जाएगा।
Okay. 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 ओके ओके वंडरफुल और मैं एक और चीज तुमको बता रहा हूँ, नेक्स्ट थर्सडे को नेक्स्ट थर्सडे को जो भी हमने सीखा, जो भी ट्रेनिंग प्रोग्राम हुआ, उसका क्या इंपैक्ट आया, उससे रिलेटेड एक शीट में शेयर करने वाला हूँ पूरे ग्रुप के साथ, ठीक है?
हम्म हम्म। ओके।
तो वो भी जब तुम अपनी स्ट्रेटेजी की शीट के साथ में ऐड कर लोगे तो और भी पावरफुल एक टूल तुमको मिल जाएगा।
हम्म
तो नेक्स्ट थर्सडे को मिस मत करना वो, ठीक है ना?
right right. Definitely sir. And strength, opportunities और वीकनेस।
Okay. हम्म।
सो मेरा एक पर्सनल थॉट ये कह रहा है कि अगर हम लोग हमारी वीकनेस एंड थ्रेट्स पे फोकस करेंगे तो strength and opportunities automatically develop चालू होगा।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
सो, अगर मैं या मेरा टीम हमारे सैलून के या हमारे बिजनेसेस के वीकनेस है या जो थ्रेट्स है उनके बारे में अगर फुल फोकस करके अगर काम करना चालू करेंगे तो बाय डिफॉल्ट अगले थ्री मंथ्स में या सिक्स मंथ्स में वो बिजनेस, वो नंबर्स जो अचीव करने हैं वो ऑटोमेटिकली मूव होना चालू हो सकता है and this is the big possibility.
Yes, ये मैंने देखा है रविंद्र, तुम बिल्कुल सही कह रहे हो। मैंने अलग-अलग बिजनेसमैन को देखा है इसको यूज करते हुए। कई लोग जो हैं थ्रेट्स, थ्रेट्स को डिस्कस करते करते उन अपनी वीकनेसेस तक जाते हैं, और कई लोग वीकनेसेस डिस्कस करते करते थ्रेट्स तक जाते हैं, and both the things are perfectly okay.
जाते हैं। right.
जैसे तुमने थ्रेट्स पे बात की तो तुमको अपनी वीकनेसेस पता चली, ठीक है ना?
ओके।
तुमने अपॉर्चुनिटीज की बात की तो अपनी स्ट्रेंथ्स की पता, बात पता चली।
बात चली, यस।
कई, कई बिजनेसेस ऐसे होते हैं कि वो वीकनेसेस पे बात करते हैं तो उनको पता चलता है इसके कारण तो ये थ्रेट हो जाएगा, ये धोखा हो जाएगा, ये वीकनेसेस।
राइट।
तो अगेन ये एक डायरेक्शन रहता है। तो मुझे बड़ी खुशी है कि तुमको एक डायरेक्शन मिल गया कि तुम्हारी कंपनी में, तुम्हारी टीम के साथ में तुम थ्रेट्स पे बात करते हो तो वीकनेसेस पता चल जाती है, अपॉर्चुनिटीज की बात करते हो तो अपनी स्ट्रेंथ्स पता लग जाती है।
राइट। स्ट्रेंथ पता चलती है।
तो yes, it is very good, बहुत अच्छा।
so ये एक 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 पर्सनल था कि लाइक यार लाइक पॉजिटिव चीजें तो है, बट अगर हंड्रेड परसेंट फोकस इन दो चीजों पे करूंगा तो ये हंड्रेड एंड वन परसेंट पूरा टीम डेवलप हो जाएगा मेरा।
हाँ। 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 यस, यस,
और मेरा अगर टीम डेवलप होता है तो मुझे हर जगह पे ध्यान देने की जरूरत नहीं।
यस, यस।
बट सर एक एक डर भी सताता है कि फॉर एग्जांपल टीम मेंबर्स को सिखाओ या जो भी है, but what was the predictable future. मतलब मैं कमिटेड हूँ, अगर मैं अजय सर के साथ काम कर रहा हूँ, अजय सर मेरे पे मेहनत ले रहे हैं, मेरा विजन क्लियर है तो मैं डेफिनेटली अजय अजय सर के साथ ग्रोथ करूँगा।
हम्म। हम्म।
तो वो उनके विजन की, उनकी थॉट प्रोसेस की क्लियरिटी नहीं मिलती।
हम्म।
मतलब कुछ एक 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 कुछ लोगों का रहता है कि हाँ खाली गधा मजदूरी करना है, स्मार्ट वर्क नहीं करना है।
हम्म। हम्म।
तो उनको उस जोन में कैसे लेके आए?
हम्म। उस जोन में वो एक ही तरीके से आ सकते हैं जब वो तुमको एग्जैक्टली वैसा करते हुए देखेंगे। जैसे मैंने बोला था कि one third one third one third formula हमेशा रहता ही है, ठीक है?
हम्म हम्म
एक तिहाई लोग शॉर्ट टर्म रहेंगे, फिर वो चले जाएँगे कहीं।
राइट
वन थर्ड लोग दो से चार साल तक रहेंगे, ये दुनिया की हर कंपनी में होता है ना।
राइट
वन थर्ड लोग शॉर्ट टर्म ही रहेंगे, तीन से चार साल और फिर चले जाएँगे। और वन थर्ड लोग लाइफ लॉन्ग तेरे साथ चिपक जाएँगे, वो कहीं जाएँगे ही नहीं। ये हमेशा होता रहेगा।
okay
इसलिए इसलिए दो चीजें बहुत जरूरी है। नंबर वन, ट्रेनिंग सिस्टम लगातार चलता रहे, लगातार चलता रहे, चलता रहे, चलता रहे। और number two, you have to lead by example. उनका मोटिवेशन कैसे बना रहेगा? जब तुमको वो वैसा करते हुए देखेंगे कि जो नियम बना, होता क्या है कि कोई नियम बनता है और सबसे पहले एंटरप्रेन्योर ही उस नियम को तोड़ता है।
ब्रेक ब्रेक कर देते राइट
करेक्ट है? सबसे पहला नियम कौन तोड़ता है? सबसे पहले एंटरप्रेन्योर ही नियम को तोड़ता है, तो उनको भी जस्टिफिकेशन मिल जाता है नियम तोड़ने का।
राइट
इनफैक्ट कई बार एंटरप्रेन्योर खुद नियम तोड़ने के लिए कहता है कि हाँ मैंने बोला था लेकिन अभी ऐसा करो।
राइट
तो उसके कारण फिर क्या होता है, वो जो जिस हाइट पर हम लोग जाते हैं उस मीटिंग में डिस्कशन का, वो पूरा वापस पहले जैसी स्थिति में आ जाती है। तो अगेन तुम्हारे क्वेश्चन का आंसर यही है कि फ्यूचर को प्रेडिक्टेबल कैसे बनाना।
राइट
अभी तो ठीक है, अभी सब एक पेज पर आए। अभी क्या था, कोई एम्प्लॉय तुम्हारा यहाँ था, कोई यहाँ था, कोई इधर था उधर, अब सब उस पेज के लेवल तक आ गए, सबको पता है क्या करना है, ठीक है।
बराबर बराबर।
अब जो है, अब सब एक पेज पर आ गए, सबको पता है क्या करना है, कोई उसके साथ फिट होगा, कोई नहीं होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
नहीं राइट
जबरदस्ती फिट भी नहीं करना है, जो फिट नहीं होगा वो जाएगा, उसका चला जाना बेहतर है।
बराबर।
पर नए लोग जो आएँगे, अभी क्या होगा, अभी सबके लिए स्टेट चेंज ऑफ स्टेट होगा। अभी सब कंफर्ट जोन में थे, अब सब वो स्ट्रेटेजी शीट के लेवल पे आ गए। वो लेवल किसी को पसंद आएगा, किसी को नहीं आएगा।
राइट
अब जो नए टीम मेंबर्स आएँगे वो स्ट्रेटेजी शीट के हिसाब से ही काम करेंगे, तो स्टेबिलिटी ज्यादा रहेगी।
राइट राइट एक मेथड क्रिएट हो जाएगी।
हाँ, अभी क्या था, अभी सब अपने अपने हिसाब से काम कर रहे थे। अब अब उन अब हम उनको फोर्स कर रहे थे कि नहीं स्ट्रेटेजी के हिसाब से काम करो, तो कुछ लोग अनकंफर्टेबल हो जाएँगे। अब जो नए लोग आएँगे वो स्ट्रेटेजी शीट में ही फिट होंगे, तो उनके लिए वो नया नॉर्मल रहेगा।
राइट
तुम समझ रहे हो ना? तो इसीलिए स्ट्रैटेजी शीट को अगर तुम मेंटेन करते हो तो तुम्हारी कंपनी में उतार चढ़ाव जो है वो प्रेडिक्टेबल हो जाएगा। कोई जाता भी है तो कोई गम की बात नहीं, हजारों बेरोजगार हैं, हजारों ऐसे लोग हैं जो तुम्हारी फील्ड में आना चाहते हैं। हमारा ट्रेनिंग प्रोसेस लगातार चालू रहे, चालू रहे, चालू रहे।
राइट सर एंड फाइनेंशियली जो टारगेट्स एंड जो भी है तो उसके बारे में मुझे थोड़ा सा क्लियरिटी चाहिए।
ठीक है? हाँ।
फॉर एग्जांपल मेरा uh, मेरे सलोन्स में मेरे दो भाई एक भतीजा मेरे साथ काम करता है।
ओके। हाँ।
उनका रहना खाना पीना सब मैं संभालता हूँ।
हम्म।
और कुछ लोग हैं काम पे तो किसी को बारह हजार किसी को पंद्रह हजार।
हम्म।
So salary and commission and incentive इसकी एक स्ट्रेटेजी आप सर एक थोड़ा सा गाइडलाइंस या कुछ उसमें आप थोड़ा सा सजेस्ट करोगे तो अकॉर्डिंगली एक प्लान में उनके लिए उस चीज के लिए कर सकता हूँ।
hmm. हम्म। वो अब हर हर धंधे में उसका एक एक हर कंपनी के लिए, हर एंटरप्रेन्योर के लिए एक एक ब्लैंकेट रूल नहीं बन सकता, क्योंकि हर धंधे में अलग अलग प्रॉफिटेबिलिटी रहती है।
राइट
ठीक है ना? अब ये डिपेंड करता है कि तुम कितना अफोर्ड कर सकते हो, और ये हमेशा स्लैब वाइज रहता है। ठीक है ना?
हम्म हम्म हम्म।
ये ऐसा नहीं कि कितना भी धंधा है तो मैं तेरे को पांच परसेंट दूंगा उसका, ऐसा नहीं रहता है।
Not possible
एक लाख तक का अगर, और वो हमेशा प्रॉफिट पे कैलकुलेट किया जाता है, टर्नओवर पे नहीं किया जाता।
राइट
ठीक है? अब तुम्हारा जो धंधे में कितनी प्रॉफिटेबिलिटी है, फॉर एग्जाम्पल तुम्हारे धंधे में दस परसेंट प्रॉफिटेबिलिटी, एक बात मैं कर रहा हूं, ठीक है, मान लो तुम्हारे धंधे में दस परसेंट प्रॉफिटेबिलिटी है, तो तुम बोलोगे भाई तेरी वजह से अगर मेरा प्रॉफिट पचास हजार बढ़ता है,
हम्म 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 हम्म
ठीक है, तेरी वजह से मेरा प्रॉफिट, अगर तू एक लाख का धंधा लेकर के आता है तो इसका मतलब हमारी प्रॉफिटेबिलिटी या तेरी वजह से मेरी प्रॉफिटेबिलिटी इतनी बढ़ती है, तो उस प्रॉफिट का इतना परसेंटेज मैं तेरे को दे सकता हूं।
बराबर। दे सकते
और पर अगर एक लाख का प्रॉफिट अगर आया तेरी वजह से, तो वो परसेंटेज मैं बढ़ा दूंगा नेचुरली।
राइट
पचास हजार प्रॉफिट में से मैं पांच हजार तेरे को दे सकता हूं, पर ठीक है अगर एक लाख की प्रॉफिटेबिलिटी आई, ठीक है, तो मैं फिर तेरे को जो है वो मैं पंद्रह हजार तेरे को दे सकता हूं। डेढ़ लाख की प्रॉफिटेबिलिटी है तो उससे क्या होगा कि वो प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ाने के लिए दौड़ेंगे वो लोग, क्योंकि उनको पता है कि नाइन्टी नाइन थाउजेंड से अगर एक लाख कर दिया तो सीधा उसका इंसेंटिव जो है वो इतना जंप कर जाता है, तो बिजनेस बढ़ाने का हेडेक उनका हो जाता है।
हाइक हो जाएगा।
This is what works for me.
right
पर कितना परसेंट देना वो तुम्हारे धंधे की प्रॉफिटेबिलिटी के हिसाब से तुमको डिसाइड करना पड़ेगा।
मेरे धंधे। Sir one more like salary and उसका टारगेट कैसे डिफाइन करेंगे हम लोग?
हाँ।
फॉर एग्जांपल अजय सर का सलोन है, मैं काम कर रहा हूँ, मैं एक मल्टीटास्किंग आर्टिस्ट हूँ, मतलब मैं hair consultation each and everything properly handle कर रहा हूँ।
हाँ। हाँ। हाँ।
सो वो काउंट कैसे लेंगे या वो कैसे क्रिएट करेंगे?
वो उसी से पूछना।
मतलब सैलरी एंड सैलरी एंड उसका बिजनेस वो टारगेट कैसे रखेंगे? एक एक बेसिक स्ट्रेटजी कुछ भी।
हाँ, मैं वही, मैं बेसिक स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ। सैलरी तो जो इंडस्ट्री स्टैंडर्ड है वो सैलरी तुम दोगे और उससे क्लियर बात करोगे, उससे क्लियर बात करोगे कि भाई देखो ये तो इंडस्ट्री स्टैंडर्ड सैलरी है, ये तो मैं दे ही रहा हूँ कि भाई इंडस्ट्री में ओवरऑल जो है हर जगह जो है दस हजार सैलरी रहती है।
मैंने पकड़ा दस हजार। हाँ।
फॉर एग्जाम्पल चल मैं तेरे को ग्यारह दिया, पर ये सैलरी से कुछ नहीं होता है, ग्यारह हजार में जिंदगी बनती क्या?
राइट
नहीं बनती।
तू मुझे बता तेरे को कितना पैसा कमाना है।
नहीं बनती।
ये डिस्कशन की बात है रविंद्र, ये डिस्कशन की बात है।
ओके।
तू मुझे बता तेरे को कितना कमाना, मैं तो यही पूछता हूँ, तू बता कितना, तू
फॉर एग्ज़ाम्पल मुझे चाहिए महीने का 20-25 हज़ार आना चाहिए।
नहीं, तू डिसाइड तेरे को कितना चाहिए। बोले सर पच्चीस हजार चाहिए फॉर एग्जाम्पल।
मंथली हाँ। हाँ, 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 राइट।
तुम जो बात करोगे, ले भाई तेरी सैलरी ग्यारह हजार है, ठीक है, ठीक है, चल मैं रविंद्र वानखेड़े हूं, ठीक है, और तू जो है मेरा एम्प्लॉय है फॉर एग्जाम्पल, राइट।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। राइट, हुँ।
मैं बोलूंगा भाई तेरी सैलरी इंडस्ट्री स्टैंडर्ड दस हजार है, पर तू अच्छा आदमी है, मैं तेरे को ग्यारह हजार दिया है।
राइट।
अब, अब एक बात बता रविंद्र, ग्यारह हजार में जिंदगी बनती क्या?
Not possible sir.
Not possible. अब मैं तेरा पगार बढ़ाऊंगा तो भी कितना बढ़ाऊंगा? एक हजार, डेढ़ हजार बढ़ाऊंगा, बारह हजार हो जाएगी तेरी, अगले साल तेरह हजार हो जाएगी, उसके अगले साल चौदह हजार हो जाएगी।
हज़ार, 2000 यस। नहीं।
इससे तेरी, तेरा जीवन यापन हो जाएगा, तेरी जिंदगी बनेगी क्या?
नहीं।
नहीं बनेगी। जिंदगी बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा? ज्यादा पैसा चाहिए। हम्म, कितना पैसा चाहिए तेरे को?
ज़्यादा पैसा चाहिए। ओके।
कितना पैसा चाहिए सर?
मुझे सर स
सर कम से कम पच्चीस हजार तो, पच्चीस हजार, पच्चीस तीस हजार तो होना चाहिए सर, मेरे कल को शादी होगी, बच्चे होंगे, ये होंगे, पच्चीस तीस हजार चाहिए।
आना चाहिए।
बिल्कुल ठीक बोल रहा है, बिल्कुल ठीक बोल रहा है, पच्चीस तीस हजार तो होना चाहिए।
राइट। राइट।
पच्चीस तीस हजार भी बढ़ते वाली महंगाई के साथ भाई अभी से तीन चार साल के बाद तो पैंतालीस पचास हजार तेरी सैलरी मेरे हिसाब से होनी चाहिए भाई, इतना कमाना चाहिए तेरे को। हाँ सर इतना।
राइट।
अब मुझे बता ये पैसा मैं कहाँ से दूंगा तेरे को?
ओके।
अपनी जेब से दे सकता हूँ क्या?
नहीं।
अब ये जो समझदार बंदा है, इसी कन्वर्सेशन में सामने वाला कितना समझदार है अपने को पता लग जाएगा कि सामने वाला सिर्फ सैलरी चाहिए और एक डेढ़ हजार के पगार बढ़ोतरी से खुश है, मतलब उसका विजन ही नहीं है।
पता चलता है, बराबर।
वो नौकरी करेगा और जहां पे एक डेढ़ हजार ज्यादा कोई ऑफर करेगा वो चल देगा।
बराबर। बराबर।
तो उसको अपन ही एक डेढ़ हजार ज्यादा दे करके रोक सकते हो, और अगर काम का बंदा नहीं है तो जा साले, मेरे को, मेरे को पार्टनर्स चाहिए, मेरे को, मेरे को पार्टनर चाहिए, मेरे को एम्प्लॉइज नहीं चाहिए। समझो बात को,
बराबर। हुँ, हुँ, हुँ।
ठीक है ना। मैं, मेरा जो एटीट्यूड है, ठीक है भाई, वो मुझे पता है इसको कुछ करना ही नहीं है लाइफ में, ये एक डेढ़ हजार के लिए तो चल मैं ही बढ़ा देता हूँ, एक डेढ़ हजार से मुझे इतना कोई फर्क नहीं पड़ता, तो करता रहे भाई तू काम, ठीक है।
राइट। राइट। बराबर, बराबर।
और वो, वो उसी, उसी लायक आदमी है। पर ऐसा कोई आदमी नहीं सर चालीस हजार पच्चीस हजार चाहिए, आज ग्यारह हजार है पच्चीस हजार, तो चौदह हजार तुझे एक्स्ट्रा चाहिए। मुझे एक बात बता, चौदह हजार जो सैलून में जो प्रॉफिट आता है उसी में से तो दे सकता हूं ना। ये मैं सिर्फ तुमको नहीं, मैं सबसे बात कर रहा हूं ना, सब लोग सुनिए इसको।
बराबर।
अगर अधिक पैसा सैलून में आएगा तभी तो तेरे को एक्स्ट्रा पैसा मिल सकता है ना।
राइट।
तो मुझे एक बात बता, कितना एक्स्ट्रा धंधा ला के तू दे सकता? मैं दे देता हूं ना, मैं तेरे को पच्चीस का मैं तेरे को तीस देने के लिए तैयार हूं, पर उसके लिए उतना धंधा आना चाहिए।
बराबर।
अपनी जेब से तो मैं नहीं दे सकता, कोई भी नहीं दे सकता।
बराबर।
तो अब बता कितना।
Let him decide his own target.
Okay.
तुम टारगेट नहीं थोपने का। हेलो
राइट। मेरे मेरे कंडीशंस में ये होता था, तुम्हारा टारगेट अस्सी हजार है, तुम्हारा नब्बे हजार है, तुम्हारा एक लाख है, ऐसा।
ना ना ना, वो बोलेगा सर पॉसिबल ही नहीं है, आपने तो टारगेट दे दिया, तेरे को कितना कमाना है। अच्छा, when you are transparent, उनको पता है कि यार अपने सैलून में इतना परसेंट का प्रॉफिट है, ठीक है ना, उसको पता है यार इतना इनकम आएगा तभी जाकर के मेरे को इतना एक्स्ट्रा बोनस मिल सकता है, नहीं तो नहीं मिल सकता, लॉस में तो हम चला नहीं सकते सैलून।
हम्म हम्म। नहीं मिल सकता। नहीं।
तो रियलिस्टिक उसी को कैलकुलेट करने दो, भाई तेरे को पच्चीस हजार चाहिए, दिया पच्चीस हजार, पच्चीस क्या मैं तेरे को तीस देने के लिए तैयार हूं, पर चलो पच्चीस का टारगेट तेरा डिसाइड करते हैं, उसके लिए कितना एक्स्ट्रा धंधा लाना पड़ेगा, उसके लिए क्या कर सकता है तू? सर मैं ये करूंगा, सर मैं ये करूंगा, बिल्कुल करूंगा सर, चल करके दे, इधर लुटाने के लिए मैं तैयार बैठा हूं, पर मैं कब लुटा सकूंगा, जब पैसा आएगा तभी तो लुटा सकता हूं।
लुटा सकता हूँ, right.
Now this is the conversation जो गधे और घोड़े का डिफरेंस तुमको बता देगा कौन कितनी लंबी रेस का घोड़ा है।
फटाक से समझ में आएगा।
Yes.
Yes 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 sir.
और ये conversation कैसे करना, ये एक बार में तुमको भी समझ में नहीं आएगा, ये धीरे धीरे समझ में आएगा, कलाकारी।
And right right right.
So target कभी थोपा नहीं जाता, टारगेट और डेडलाइन कभी थोपा नहीं जाता।
राइट.
उसी को टारगेट डिसाइड करने दो कितना ये, उसी को डेडलाइन भी डिसाइड करने दो, कब तक ये हो जाएगा काम, बता भाई।
बराबर।
तो वो वेग आंसर देगा, सर पंद्रह बीस दिन में करता हूं ना, नहीं मेरे को तारीख बता दे भाई। सर अब तारीख कैसे बता, मैंने उस दिन भी बोला था ना सर अब तारीख कैसे, चल भाई कोई एक तारीख तो बता दे।
बराबर।
सर बीस तारीख तक हो जाएगा, चल ऐसा कर मैं पच्चीस लिख रहा हूं, पच्चीस तक तो हो ही जाएगा ना,
राइट।
हाँ हो जाएगा, चल भाई डेट भी तेरा, कमिटमेंट भी तेरा, टारगेट भी तेरा, अब भाई करके दिखा, मैं तो देने का।
तेरा
और जब वो अगर करके दिखाता है तो बराबर दो पैसा पूरी दुनिया के सामने उसको शाबाशी दो और सबके सामने वो चेक या वो कैश उसके हाथ में दे, तो बाकी के लोगों को समझ में आ जाएगा भैया सक्सेसफुल होने के लिए क्या करना पड़ता है इस सैलून।
क्या करना पड़ता है। Got it.
फिर ये सिस्टम बनता है, फिर एक दिन जो है तुम्हारा मैनेजर ये सब करेगा।
राइट। वो हेडेक कम हो जाएगा मेरा, एंड मैं अगली ब्रांच की तरफ दिमाग लगाना चालू कर दूंगा।
यस, हाँ, तो ये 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 कलाकारी आई समझ में, है ना?
To be very
yes, हाँ, और अगर अगर वो जो है वो सैलरी में ही खुश है तो वो कभी कमिट नहीं करेगा, कभी कमिट नहीं करेगा।
yes sir, yes sir, yes sir, yes. And
और ऊपर पर उसको समझ में आ जाएगा, उसको समझ में आ जाएगा कि यार पच्चीस हजार अगर चाहिए तो भैया प्रॉफिट लाना पड़ेगा तभी होगा, और मैं नहीं ला रहा हूं तो मैं डिजर्व भी नहीं करता हूं।
वो उसमें ही खुश रहेगा।
फिर जिसको पच्चीस हजार मिलता है उसको देख के दूसरे लोग शिकायत नहीं करेंगे, क्योंकि सबको सेम अपॉर्चुनिटी तुमने दी है।
राइट।
मेरे यहां भी, मेरे यहां एक बंदा है जो पचहत्तर हजार कमाता है,
ओह कूल।
ठीक है, और उससे सीनियर लोग भी हैं। मतलब उनका जूनियर पचहत्तर हज़ार कमा रहे, वो लोग देख रहे हैं, पर वो शिकायत नहीं कर सकते।
राइट।
क्यों? क्योंकि अपॉर्चुनिटी उनको भी है, वो साले नहीं करते हैं काम।
सबको कॉमन
अपॉर्चुनिटी तो मैं सबको दे रहा हूँ, अब तुमको नहीं करना है, जो कर रहा है भाई पैसा आएगा कंपनी, भैया प्राइवेट कंपनी है, कोई सरकारी कंपनी नहीं है।
नहीं है, फंड आया
अजय शेष लुटाने के लिए तैयार बैठा है, फिर हमारे जैसा दिलदार आदमी नहीं, हमने कमिट कर दिया तो हम देंगे फिर। अब अपॉर्चुनिटी सबको है, जो करेगा वो पाएगा, जो नहीं करेगा तो अपनी सैलरी ले भाई, वो हर साल हज़ार रुपए बढ़ेगा।
हो पाएगा।
आज तेरा बारह हज़ार है, अगले साल तेरह हज़ार हो जाएगा। पचहत्तर तक, पचास तक, पैंतालीस तक पहुँचने के लिए क्या करना है, वो अपॉर्चुनिटी तेरे पास भी है। अब तू नहीं कर रहा है और जो कर रहा है तो फिर फिर किसी को किसी से ना शिकायत नहीं रहती। अरे सर उसका बढ़ा दिए क्यों? क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूँ, देखो भैया मैं मैं तुमको ग्यारह हज़ार दे रहा हूँ, लेकिन मैं खुद बोलता हूँ कि ग्यारह हज़ार में कुछ नहीं होता।
राइट।
मैं खुद बोल रहा हूँ, तुम कमाओ ना, मैं देता हूँ ना पच्चीस हजार, मैं देता हूँ ना तीस हजार, पर वो तीस हजार कहाँ से दूँगा भैया? जब धंधा आएगा, धंधा लाओ, तुम भी कमाओ मैं भी कमाऊं, पार्टनर है अपन लोग। ये समझ में आया एटीट्यूड?
ये एटीट्यूड समझ में आया। सर मेरे यहाँ पे दो जोन है, एक हेयर सेक्शन एक ब्यूटी सेक्शन है।
यस। हम्म।
फॉर एग्जांपल तो इनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे ले सकते हैं हम लोग?
हाँ। अब उसका डिस्ट्रीब्यूशन तुमको किसमें कितना प्रॉफिट तुमको होता है वो ये करो। हमारे यहाँ भी अलग-अलग टाइप के टेस्ट रहते हैं, अलग-अलग टाइप के पैकेजेस रहते हैं। मैं हमारे यहाँ मैं ओवरऑल धंधे की बात करता हूँ।
मतलब ब्यूटी का बंदा अगर हेयर में, ब्यूटी की बंदी अगर हेयर में काम करेगी तो भी उसको देना है, हेयर का बंदा भी।
अब तुम्हारा तुम्हारा दोनों में अगर प्रॉफिट अलग-अलग है तो फिर तुमको बताना पड़ेगा कि ब्यूटी का इतना धंधा चाहिए मेरे को, इसका इतना धंधा चाहिए, तब जाके मैं इतना दे पाऊँगा।
हम्म। सो मतलब फर्स्ट कन्वर्सेशन पूरा ब्यूटी टीम के साथ होगा। फर्स्ट कन्वर्सेशन हम्म।
हाँ, तुम बोलो कि भाई ब्यूटी वाला अगर हेयर का भी अगर लेकर के आता है, ठीक है ना, है ना, उसके लिए तुमको एक सिस्टम बनाना पड़ेगा।
हम्म।
क्योंकि क्या है, किसी कस्टमर से दो लोगों ने अगर या किसी ऑर्गेनाइजेशन से दो लोगों ने अगर बात कर ली, ठीक है ना, और फिर दोनों बाद में झगड़ रहे, बोले एक बोल रहा है मैं इसको लेके आया था, दूसरा बोला नहीं सर मैं लेके आया था, तो वो वो कॉन्फ्लिक्ट ना हो उसके लिए तुमको एक सिस्टम बनाना पड़ेगा, ठीक है ना।
हम्म।
तो उसमें यह है कि भाई हमारा हेयर का धंधा अगर इतना आता है तो हेयर के धंधे से इतना मैं इत, इतना तुमको इंसेंटिव बनेगा, और बाकी जो दूसरा ब्यूटी वाला जो धंधा है उसमें उसमें इतना धंधा आएगा तो इतना इंसेंटिव बनेगा। ऐसा सिस्टम तुम बना लो।
वर्क करता हूँ उस पर एक एक अच्छे तरीके से एक वापस एक्शन प्लान लिख के लेता हूँ।
हाँ, वो तुमको तुमको वो प्लानिंग करना पड़ेगा।
हाँ।
मैं तो सिर्फ एक डायरेक्शन बता सकता हूँ ना Ravindra,
Direction, right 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 right.
उसके जो स्पेसिफिक्स हैं वो तो तुमको डिसाइड करना पड़ेगा।
हम्म। राइट राइट, उस पर काम करता हूँ sir. And one more thing, एक चीज खुशी से, we are family, we are Ajay Shesh family के हम भी टीम मेंबर्स हैं, तो एक चीज हक से शेयर करूँगा कि मैंने मेरा लास्ट दिवाली का बिजनेस, मतलब लास्ट नवंबर और गए साल अक्टूबर में दिवाली था, तो थर्टी परसेंट हाइक मिला इस साल आफ्टर कोरोना होने के बावजूद भी।
हाँ। अच्छा।
सो नंबर इंक्रीज हो रहे हैं और और अच्छे तरीके से इंक्रीजेशंस मतलब इस साल उनका जो वन सी आर क्रॉस का टारगेट है एनुअली तो उसके लिए ये स्ट्रेटजी शीट आपने जो मुझे सिखाया था तो वो हंड्रेड एंड वन परसेंट मेरे लिए काम करेगी, मेरे सलोन के लिए, मेरे टीम के लिए काम करेगी एंड उसमें से हंड्रेड एंड वन परसेंट grow होऊँगा आपके through।
क्या बात है। क्या बात है। हाँ हाँ। हाँ। ओके। Okay okay wonderful wonderful बहुत बढ़िया। और जिसने वो इंसेंटिव कमाया उसको बहुत हाइप करना है, उसको बहुत प्रचारित करना है, ताकि जिसने इंसेंटिव कमाया उसको भी एनकरेजमेंट मिले और बाकी सबको भी समझ में आ जाए कि यार ये अपॉर्चुनिटी मेरे लिए भी है, मैं भी कर सकता हूँ। ठीक है ना?
राइट
वाघमारे सर ने सबको चांस दिया। देखो अगर इस इस सैलून में अगर जो काम करता है वो इतना कमा सकता है, उसको पता है कि ये सिस्टम और किसी दूसरी जगह पे नहीं है, यही वो एक जगह है जहाँ पर मेरे को इतना कमाने का मौका मिल रहा है। दूसरी जगह तो पूरा मालिक अपना पूरा पैसा बटोर के ले जाता है और इनका पांच सौ रुपए साल का बस पैसा बढ़ाता है। फिर लोगों का दूसरी जगह जाने का चांसेस भी कम हो जाते हैं, ऑल्दो लोगों का आना जाना चलते रहता है, चलते रहना भी चाहिए।
चाहिए।
हर कोई जिंदगी भर के लिए तेरे से चिपक गया ना, तेरी मुश्किलें बढ़ जाएंगी।
यस गॉट it उसके लिए दूसरी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करेंगे, अगर ज़िंदगी भर चिपक रहा है तो उसको दूसरे ब्रांच में स्विच कर देंगे, संभाल कर।
right? हाँ। बिल्कुल, अगर उसको भाई, अगर हम ये भी कर सकते हैं, हमारे यहाँ एक ये भी सिस्टम है कि एक ऐसा मैं पूरा एक कंप्लीटली अलग लैब जो है एक बंदे के लिए करने के लिए तैयार हूँ, वो भी अपॉर्चुनिटी मैंने दे के रखी है। ठीक है, कि वहां पर, वहां पर मेरे साथ में तुम मतलब one third two third partnership में तुम रहोगे, पूरा तुम ही मैनेज करोगे।
राइट
ठीक है, हाँ, नाम मेरा रहेगा, नाम रेणुका डायग्नोस्टिक्स के ब्रांड का रहेगा, वो पूरा जो ये करके मेरा भी इनकम बढ़ता है, सामने वाले का भी इनकम बढ़ता है। देखो भाई सीधी सी बात है, मेरे टीम मेंबर की साइकिल आ जाए तो मेरी स्कूटर आ जाएगी, मेरे टीम मेंबर की स्कूटर आ जाए तो मेरी कार आ जाएगी, उसकी car आ जाए तो मेरी बीएमडब्ल्यू आ जाएगी, उसकी बीएमडब्ल्यू आ जाए मेरा हेलीकॉप्टर आ जाएगा, उसका हेलीकॉप्टर आ जाए मेरा प्राइवेट जेट आ जाएगा।
बराबर। Right राइट
क्योंकि बिना टीम के संभव नहीं है। टीम बहुत टीम से ही सब कुछ संभव है और टीम को एम्पावर करना बहुत जरूरी है, तभी एक बड़ी कंपनी बन सकती है, नहीं तो वो लोअर लेवल पे तो अपन इतने साल किए ही काम वैसे चलता रहेगा आगे।
right right right
Ajay Shesh से जुड़ने का फिर मतलब क्या रहा अगर वैसे ही चलता रहा तो। चलो, सो Ravindra के बाद में अब आप आ, बाकी और के जो अगर आपके जो क्वेश्चंस हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं।
right sir.
खेड़कर जी कैसा क्या रहा?
हाँ sir good morning sir.
Good morning.
Sir मैं ये डिस्कस करना चाहता हूँ या मार्गदर्शन लेना चाहता हूँ आपका।
जी।
जैसे मैं एजुकेशन फ़ील्ड से जुड़ा हुआ हूँ।
जी।
और ट्यूशन क्लासेस मेरा इंटरेस्ट है और जैसे अभी फ्रेंचाइजी भी लिया है एक प्री प्राइमरी स्कूल का। लेकिन प्रॉब्लम ये है सर कि मैं तो पंद्रह सोलह साल से इस फ़ील्ड में हूँ और फ्रीली स्पीकिंग करना चाहूँगा, आपसे बात करना चाहूँगा कि मैं अभी जॉब्स में अटका हुआ हूँ। जैसे मैं सीनियर कॉलेज में लेक्चरर का काम करता हूँ। वो नॉन ग्रांटेड है, मतलब प्राइवेटली सैलरी वगैरह पेड करते, गवर्नमेंट का उसमें कुछ भी नहीं। अ, मैं इसमें पूरी तरह से आना चाहता हूँ लेकिन छोड़ भी नहीं पाता हूँ ये कि अगर जॉब छोड़ता हूँ तो फिर फैमिली कैसे रन करूँगा।
आज का डिस्कशन हमारा स्ट्रेटेजी शीट और डे वन पे जो था उससे रिलेटेड था कि स्ट्रेटेजी शीट में आपने क्या क्या इंप्लीमेंट किया और उससे related question.
अच्छा।
But anyway, but फिर भी आपका Business Model ही गलत है। आप जॉब भी और बिजनेस भी एक साथ नहीं कर सकते। जॉब कब छोड़ोगे मुझे बताओ? या तो जॉब करो या बिजनेस करो, तुम दोनों ही नहीं कर रहे हो।
हाँ सर, यही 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 आपका सर मुझे गाइडेंस चाहिए कि अ,
नहीं, तुम खेड़कर तुम दोनों ही नहीं कर रहे हो। तुम अपने जॉब के साथ भी धोखा कर रहे हो जहाँ से तुमको सैलरी मिल रही है, क्योंकि जॉब में रहते हो तब बिजनेस के बारे में सोचते रहते हो और अपने बिजनेस के साथ भी धोखा कर रहे हो और जो लोग तुम्हारे साथ काम कर रहे हो उनके साथ भी धोखा कर रहे हो, क्योंकि वो बिजनेस कभी बढ़ने वाला है नहीं, क्योंकि जब तुम बिजनेस में रहते हो तब जॉब के बारे में सोचते रहते हो।
जी सर।
न तुम जॉब में आगे बढ़ोगे न बिजनेस में आगे बढ़ोगे, तुम दोनों के ही साथ धोखा कर रहे हो। तुम मुझे बताओ तुम जॉब कब छोड़ रहे हो अपना, मुझे तारीख बताओ।
सर यही इस पे ही मुझे आपका गाइडेंस चाहिए कि जैसे मैं जॉब जॉब नहीं जॉब
हाँ, तो फिर फिर धंधा भूलो, फिर धंधा भूलो और अपने जॉब में हाईएस्ट लेवल तक जाओ। तुम
जॉब छोड़ता हूँ तो आज इनकम सोर्स
हाँ, तो फिर जॉब करो, फिर बिजनेस भूल जाओ, फिर बिजनेस भूल जाओ। मैं तुम मेरी बातें तुमको कड़वी लग रही होंगी, लेकिन जो सच्चाई है, जो सच्चाई है और तुम्हारे हित में जो है वो मैं बता रहा हूँ।
नहीं नहीं सर,
अभी न
ये आपकी वजह से ही कॉन्फिडेंस आया है सर कि मैं कर सकता हूँ।
तो जॉब, तो फिर अगर ये है, अगर तुमको लगता है जॉब नहीं छोड़ सकते और वो मेंटल स्ट्रेंथ नहीं है कि जॉब छोड़ सको या वो रिस्क ले सको, तो फिर बिजनेस भूलो और जॉब में हाईएस्ट लेवल तक जाओ। फिर जॉब करो और जॉब में ऊंचाई पर जाओ, बिल्कुल हाईएस्ट लेवल पर जाओ, या फिर जॉब छोड़ो और बिजनेस में हाईएस्ट लेवल पर जाओ। दो नावों की सवारी करोगे अल्टीमेटली डूब जाओगे।
वो तो गलत है सर।
तो आगे मैं तुमसे बात तभी कर पाऊंगा जब तुम मुझे बताओगे कि कौन सी तारीख से जॉब छोड़ रहे हो।
जी सर।
एक, एक जनवरी को जॉब छोड़ दो और पूरी तरह से धंधे में आओ, क्योंकि धंधे में कितनी इनकम हो सकती कोई लिमिट नहीं है। जॉब का तो जॉब है। या फिर सोचो कि छोड़ो यार ये धंधा अंधा फ्रेंचाइज फ्रेंचाइज, क्योंकि अभी जहां पे तुम जॉब कर रहे हो उन लोगों को भी तुम धोखा दे रहे हो, क्योंकि अपना हंड्रेड परसेंट वहां पे नहीं दे रहे हो तुम।
और जहाँ पे तुम काम, जहाँ पे तुम धंधा कर रहे हो, धंधा तुम कर रहे हो, तुम्हारे नीचे जो लोग ज्वाइन किए हैं वो भी ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हैं, इसलिए तुमको ज्वाइन किए हैं, ठीक है? उनको भी तुम धोखा दे रहे हो, क्योंकि आधा ध्यान तुम्हारा जॉब पे है।
जी।
तुमको लगता है दोनों तरफ़ की मलाई खा लूँगा, पर दिन के चौबीस ही घंटे होते हैं। आज तुम दोनों ही काम ठीक से नहीं कर रहे हो और इसलिए दोनों ही जगह तुम्हारा प्रोग्रेस नहीं होगा।
हाँ, तो इस जी सर, आपसे जुड़ने से पहले ये मतलब समझ में नहीं आता था कि करना कैसे है। अभी आपसे जुड़ने के बाद वो एक लाइन मिलता है कि कैसा करना है। इसलिए अभी एक अलग विज़न मिला है या पाथ मिला है, तो कैसे करना है।
हाँ। यस। यस। तुम जॉब कर रहे हो, मान तुम्हारे यहाँ जो लोग जॉब कर रहे हैं, ठीक है, उनमें से अगर कोई अपना अलग धंधा करे, तुमको अच्छा लगेगा क्या?
जी सर। नहीं।
तुम क्या कर रहे हो फिर?
जी सर।
बेसिक मॉडल ही गलत है। तुमको शिकायत हो जाएगी, अरे मेरे यहाँ नौकरी कर रहा है और अपना भी कुछ कर रहा है, तुम खुद क्या कर रहे हो? Be married to one lady यार। एक बीवी भी और एक दूसरी भी पाल के रखी है, तुम दोनों के साथ धोखा कर रहे हो। माफ़ी चाहूँगा, शायद एग्जाम्पल मैंने थोड़ा अजीब सा दिया।
नहीं, नहीं, नहीं सर। सर मैं आप फैमिली मेंबर हो इसलिए मैं ये खुल के बात कर रहा हूँ।
एग्जैक्टली, और इसीलिए मैं भी जो है तुमको क्लियरली बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं तुम्हारा शुभ चिंतक हूँ।
इसलिए
नहीं तो क्या मैं अच्छा अच्छा बोल सकता था कि नहीं नहीं बिल्कुल कर सकता है, करेंगे या मरेंगे, वंदे मातरम, ये करना वो करना वो करना, पर जहाँ बेसिक मॉडल ही गलत है। मैं तो तुमसे सिंपल सवाल पूछा ना, तुम्हारा एम्प्लॉय अपना दूसरा धंधा करे तुमको अच्छा लगेगा क्या? नहीं लगेगा। और तुम क्या कर रहे हो अभी?
नहीं लग
जहाँ से तुमको सैलरी मिल रही है उस सैलरी को तुम जस्टिफाई कर रहे हो क्या? नहीं कर रहे हो, क्योंकि जब तुम नौकरी पे रहते हो पूरे टाइम तुम्हारा ध्यान धंधे पे रहता है। तुम उधर भी धोखा दे रहे हो, तुम वहाँ उधर तुम जिनके लिए नौकरी कर रहे हो उनको धोखा दे रहे हो, और यहाँ पर जो तुम्हारे लिए नौकरी कर रहे हो उनको धोखा दे रहे हो, क्योंकि जब तुम यहाँ रहते हो तुम तुम उधर जॉब में ये कर रहे हो। तो अगर तुम वैसा कर रहे हो तो तुम्हारा एम्प्लॉय भी तो वैसे ही करेंगे ना, क्योंकि ये तुम ही सिखा रहे हो उनको।
जी।
तो थोड़ा वो क्लियरिटी ला करके कोई एक रास्ता पकड़ो,
ओके।
तो उसमें कुछ फिर अपन कर सकते हैं, क्योंकि भाई दिन में आदमी ज्यादा से ज्यादा कितना काम कर सकता है? दस घंटे कर सकता है इफेक्टिव काम।
इफेक्टिव।
हाँ,
बिल्कुल सर।
तो जॉब फुल टाइम ये होता है क्योंकि तुम वहाँ से सैलरी उठा रहे हो, वहाँ की छुट्टियाँ लेते हो, वहाँ के ये करते हो। हम्म, तो या तो जॉब करो और पूरे बारह घंटे वहाँ पे दो, या तो धंधा करो और वहाँ पे पूरे बारह घंटे दो।
ओके।
तो स्ट्रैटेजी शीट अगर आपने जो है आज के जो है मेनली स्ट्रैटेजी शीट और डे वन पे जो हमने समझा सीखा था उससे रिलेटेड जो आपके क्वेश्चन है, हालाँकि दूसरे भी हम डिस्कस कर सकते हैं, बट आज का जो मुख्य जो उद्देश्य था आज के सेशन का वो ये था कि स्ट्रैटेजी शीट और जो डे वन पे जो अपने टॉपिक्स थे उससे रिलेटेड उसको इम्प्लीमेंटेशन में आपको क्या-क्या दिक्कतें आ रही हैं वो डिस्कस करना। बट खैर एनीवे, और बाकी के लोग क्या सीन है? Vicky Gautam any question, Ranjeet Bapu any question?
Sir good morning.
Good morning Ranjeet.
Sir मेरा सवाल ऐसा था, सबके लिए काम आ जाएगा कि how to write a plan. तो uh, समझो मार्केटिंग का मैंने सोचा है कि ऐसा ऐसा करना है अभी, तो बेसिकली कौन सा भी कोई भी प्लान लाइफ में लिखना है तो वो उसका कुछ ऐसा क्राइटेरिया रहता है कि क्या कर, कैसा करना पड़ता है प्लान लिखने के लिए।
जो हमने इस पे स्ट्रैटेजी शीट में किया था वही प्लान है कि टीम के साथ पहले बैठना पड़ेगा।
ठीक, अच्छा, हाँ, वो
ठीक है, टीम के बगैर कुछ नहीं होगा, टीम के साथ बैठना पड़ेगा, टीम के साथ ये करना पड़ेगा भाई हमारा कितना टारगेट है, ठीक है ना, या कितने लोगों तक हमको पहुँचना है। अब चलो बैठ के प्लान करते हैं इसके लिए क्या-क्या हमको करना पड़ेगा, और फिर चल भाई कौन इसकी जिम्मेदारी लेता है। कोई बोलेगा सर मैं ये करूँगा, मैं ये करूँगा, बस यही तो प्लान है। कौन क्या करेगा, हमारा टारगेट, हमको पहुँचना कहाँ है, नंबर टू कब तक वहाँ पर पहुँचना है, और नंबर थ्री उसके लिए कौन क्या-क्या करेगा।
ओके,
ठीक है, यही तो प्लान है। यही जब हम अपनी स्ट्रैटेजी शीट के हिसाब से जब हम अपनी टीम के साथ बैठ करके डिसाइड करते हैं तो बस वही प्लान है। हमको कभी थोपना नहीं है कोई भी चीज किसी के ऊपर में, हमको टीम से ही निकलवाना है कि भाई कौन क्या करेगा बताओ, क्योंकि हम सब मिलकर के काम करेंगे, एज ए टीम काम करेंगे तभी हम जीतेंगे। ठीक है ना, टीम के साथ बैठ करके ये स्ट्रैटेजी शीट के हिसाब से डिस्कशन करना ही प्रोसीजर है, वही तरीका है काम करने का, समझे ना।
डन डन।
तो और कोई उसका ये नहीं है टीम के साथ। इसीलिए मैं आ, हमेशा कहता हूँ स्ट्रैटेजी शीट में टीम को लेकर के बैठो, ठीक है ना। तो अगर आप उस दिन टीम को लेकर के आते तो उसी दिन बन जाता, पर खैर कोई बात नहीं, उस दिन लेके नहीं आए तो अभी कहाँ से बहुत आवाजें आ रही हैं यार। ओके, हाँ, तो आ, टीम के साथ आ, आ, अगर बैठना है, टीम के साथ बैठ करके अभी पूरी स्ट्रैटेजी शीट जो थी जो हमने किया था, आज फिर एक बार उसका रिवीजन भी हो गया है। तो आप अब अपनी टीम के साथ बैठ करके जब वो करेंगे, वो ही प्लानिंग है, वो ही स्ट्रैटेजी, वो ही सब कुछ है, ठीक है ना। और ये अकेले बैठ के नहीं किया जाता, टीम के साथ बैठ करके किया जाता है, तो वैसा करो उसको।
ठीक है ना? तो लोगों से ही पूछो क्या करना चाहिए हम लोगों को, लोगों से ही पूछो हमारा टारगेट क्या होना चाहिए, लोगों के ही साथ पूछो, मतलब डिस्कस करो कि ये कब तक हो जाना चाहिए, फिर उन्हीं के साथ बैठ करके करो कि यार कौन क्या क्या करेगा इसके लिए, मैं क्या करूँगा, और फिर आगे खुद भी परफॉर्म करो, सबको भी परफॉर्म करने को बोलो, रिजल्ट्स आएगा तो सेलिब्रेट करो, पुरस्कार दो सबको। यही प्लानिंग है, है ना? Okay, any other question?
Good morning sir.
Good morning. कौन, विकी? हाँ विकी बोलो।
Yes sir. Sir actually जो मेरा क्वेश्चन है वो बेसिकली स्ट्रेटजी स्ट्रेटजी से रिलेटेड है।
हाँ।
और मुझे एक चीज़ थोड़ा सा मैं फंसा हूँ, क्योंकि अगर मैं अपना बैकग्राउंड आपको बताऊँ, मैंने पंद्रह साल तो सेम फील्ड में काम किया है अपना इंटीरियर डिजाइनिंग में, एक आर्किटेक्चरल कंपनी के साथ में रहा हूँ और काफ़ी मतलब जगह मतलब मैंने एक्सपीरियंस अच्छा लिया और अपनी प्रोफेशनल लाइफ में अपने अगर मैं सेल जॉब की बात करूँ तो अच्छी ग्रोथ मैंने ली वहाँ पे।
ओके। ओके।
और लास्ट तक मैं कोरोना से पहले तक मैंने अच्छा खासा अपना हाइक लेके मैं आ चुका था, लेकिन कोरोना की वजह से बहुत सारी चीज़ें आपको पता ही है चेंजेस हुई हैं। तो उसके बाद फिर मैंने अपने आप को थोड़ा सा मोटिवेट किया और जो मेरे काफ़ी सारे ड्रीम्स थे पुराने कि मुझे आगे बढ़ना है, अपना बिजनेस करना है, अपना आप को स्टेबल करना है और आगे तक लेके जाना है।
जी।
तो उसके बाद फिर मैं दोबारा कोरोना से स्टार्ट किया, मैं कोरोना के बाद स्टार्ट किया और मुझे अच्छा रिस्पॉन्स मिला, क्योंकि उसके फ़ौरन बाद में जैसे मैंने शुरू किया मुझे अच्छी लीड्स मिली और मैंने अपना काम भी शुरू कर दिया।
जी।
आपके साथ जुड़ा, प्लानिंग समझ में आई, स्ट्रेटजी बनाई है, बहुत काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट भी हुआ उन चीज़ों को लेके। लेकिन कहीं ना कहीं अभी एक ऐसी जगह पे फंस रहा हूँ जहाँ पे मुझ जैसे पता नहीं कितने लोग फंसे होंगे। और क्योंकि मैं पहले जॉब कर रहा था और मेरा कोई ऐसा बैकग्राउंड नहीं था या मेरे पास कुछ ऐसा फंड नहीं था या कि मेरा पुराना बिजनेस चलता हुआ रहा, सीधा मैं उसमें जाके कूद गया और अपना रन करना शुरू कर दिया। अभी मैंने अपना एक पूंजी जमा करी थी छोटी सी, जिससे मैंने अपना बिजनेस स्टार्ट किया। लेकिन हमारा बिजनेस कुछ ऐसा है कि इसमें पेमेंट क्लाइंट के पास अटक भी जाती है बहुत बार। पेमेंट जो है ना साइकिल मतलब चलता नहीं है। कभी कभी मान लो अगर ट्वेंटी परसेंट या टेन परसेंट क्लाइंट ने रोक लिया, लास्ट में रोक लिया या बीच में रोक लिया या कुछ छोटा मोटा डिस्प्यूट हो गया, उसमें कहीं पैसा अटक गया, तो मेरी जो छोटी पूंजी है वो वहां पे जाके फंस गई। लेकिन मुझे अब ये ये मालूम है, चलो ठीक है वहाँ फंस फंस भी गई है मेरी पूंजी, लेकिन मेरे कुछ आने वाले क्लाइंट हैं जो कि मेरे ऑलरेडी पाइपलाइन में कुछ प्रोजेक्ट्स हैं, लेकिन वो अभी शुरू नहीं हो रहे। वो शुरू होने सपोज कीजिए वो जैन में शुरू होना होने वाला है, लेकिन अभी जो मेरे प्रोजेक्ट थे वो मेरे पिछले महीने खत्म हो गए।
हम्म।
लेकिन अब जो मेरा बीच का इस, वो जो ये टाइम है, अब इसमें क्या है कि मेरे सारे एक्सपेंडिचर तो वही चल रहे हैं जो मैंने अपनी टीम बनाई है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि टीम बनाने के लिए मतलब अच्छे लोग, अब ऐसे तो नहीं है ना मैं उनको मना कर दूं जैसे कोरोना में हुआ कि अपनी अपनी टीम निकाल दी, भैया ठीक है अपने घर जाके बैठ जाओ, अब मैं वो भी नहीं कर सकता।
हम्म।
तो मैं कुछ समझ नहीं आ रहा कि इस चीज को मैं कैसे निकालूं, क्या मैं कहीं से फंड लूं, इंटरेस्ट पे लूँ या कैसे लूँ या बैंक से बात करूँ या कोई इन्वेस्टर मतलब देखूँ, लेकिन इन्वेस्टर भी कोई ऐसा नहीं मिल रहा कि एकदम, क्योंकि इतना बड़ा बिज़नेस अभी मेरा हुआ नहीं है कि मुझे कोई डायरेक्टली इन्वेस्ट कर दे मेरे काम के अंदर। तो मैं थोड़े से ऐसी जगह कश्मकश में फंसा हुआ हूँ कि अब मैं इसको कैसे सरवाइव करूँ कि मुझे मालूम है कि जैन फाइव के अंदर काम आ जाएगा, ऑलरेडी मेरा प्लान किया हुआ है, लेकिन अब वहाँ से यहाँ से वहाँ तक मैं उसको कैसे लेके जाऊँ?
तुम्हारा अगर उधारी वाला धंधा है या क्लाइंट अगर पैसा आ, आ, रोक देता है, ठीक है ना, या अनसर्टेनिटी रहती है कि पता नहीं कितना पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा, या क्लाइंट ही पैसा काट देगा मेरा, ये आ, ये कर देगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो Business Model में एक ये है कि Business Model में कंटिन्यूअस फ्लो ऑफ मनी अगर नहीं है तो तुम कभी भी प्लानिंग नहीं कर सकोगे, ठीक है ना। तो उसमें तुम्हारा Business Model ठीक है, बाद में ये मिलेगा, लेकिन तब तक सैलरी तो देना पड़ेगा ना। ठीक है, फरवरी में काम मिलेगा, पर तब तक सैलरीज तो देना पड़ेगा, बिजली बिल तो देना पड़ेगा, सब ये देना पड़ेगा।
यस।
इसीलिए तुम्हारे धंधे में कुछ ना कुछ ऐसा कंपोनेंट होना ही चाहिए जिससे रेगुलर इनकम आता रहे, जो तुम्हारे डे टू डे एक्सपेंसेस को कवर कर सके। क्योंकि कोरोना कब तक चलेगा हमको पता नहीं, कोरोना के बाद आगे क्या स्थिति आएगी, कब तक मार्केट उठेगा अपने को पता नहीं।
हम्म हम्म।
तो तुम, तुम अगर सिर्फ ये और यही करते हो जहाँ पे पेमेंट की कोई सर्टेनिटी नहीं है कि कब मिलेगी या नहीं मिलेगी, तो तुमको लोगों को हटाने के अलावा और कोई चारा नहीं रहेगा। तुम्हारा बिजनेस में ये जो तुम इंटीरियर का काम जो कर रहे हो, जिसका पेमेंट रुक रुक के आता है, वो एक महीना लेट भी होता है, दो महीना लेट भी होता है, तो कम से कम सैलरी देने के लिए, बिजली बिल भरने के लिए, ये सब करने के लिए तुम्हारा कोई ऑल्टरनेट सोर्स ऑफ इनकम इसी धंधे के अंदर में कुछ होना चाहिए। जैसा मैं हमेशा अपने सेशंस में भी बताता हूँ कि अभी तुम इसमें आ रहे हो ना, आ, आ, अपने थर्सडे के sessions में आ रहे हो ना तुम, तो उसमें मैंने हमेशा बताया है कि प्रोडक्ट और सर्विस मिक्स होना चाहिए, ठीक है ना।
Sir yes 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 sir yes. Hmm
अगर आप सर्विस के धंधे में हो तो कुछ प्रोडक्ट भी होना चाहिए, और प्रोडक्ट के धंधे में हो तो कुछ सर्विस भी होना चाहिए। तुम्हारे कुछ ऐसी सर्विसेज या कुछ ऐसे प्रोडक्ट या ऐसा एक सोर्स ऑफ इनकम अपने धंधे में बनाना पड़ेगा जिससे शर्तिया पैसा, कैश का इनफ्लो जो है वो आता रहे। भले बड़ा पैसा तुम्हारा इंटीरियर के काम से ही आएगा, पर वो कब आएगा वो अनसर्टेन है, पर जब आएगा तब अच्छा पैसा आएगा, लेकिन कब आएगा वो पता नहीं।
hmm.
इसीलिए एक ऑल्टरनेट सोर्स ऑफ इनकम होना चाहिए जिससे रेगुलर पैसा आता रहे, जिससे तुम अपनी टीम को रिटेन कर सको और अगर अपने रेगुलर खर्चे जो है वो मेंटेन कर सको। ये तुम्हारा Business Model जहाँ पे क्लाइंट दो दो महीना पैसा नहीं देता, एक तो डिसाइड करो कि यार तुम लोग तुम सही क्लाइंट्स के साथ में डील कर भी रहे हो या नहीं कर रहे हो। वो क्लाइंट जो टाइम पे पैसा नहीं देता, ऐसे क्लाइंट्स को धीरे से अपने सिस्टम से हटा दो। परंतु अगर तुम्हारा Business Model ही ऐसा है कि रोलिंग रोलिंग में चलता है, है ना, कि भाई इस, इस प्रोजेक्ट के जो पेमेंट्स हैं मैं तभी दे सकता हूं जब अगले प्रोजेक्ट का कुछ एडवांस मिलेगा। इंटीरियर के धंधे में वैसे ही चलता है, है कि नहीं, कि भाई अभी के पेमेंट्स मैं कब करूंगा जब अगले धंधे का कुछ एडवांस मिलेगा तो इस धंधे के पेमेंट्स करूँगा।
Yes.
इस हिसाब से रोलिंग रोलिंग में चलता है। अभी कोरोना टाइम में अगला धंधा कब मिलेगा, उसका पेमेंट कब मिलेगा, वो अनसर्टेन है। तो सीधी सी बात है, मेरे धंधे में एक ऐसा कंपोनेंट होना चाहिए, सोर्स ऑफ़ इनकम होना चाहिए, जिससे कुछ रेगुलर इनकम आता रहे जो मेरे डे टू डे एक्सपेंसेस को कवर करता रहे। प्योरली इस मॉडल में रहोगे तो अभी कोरोना टाइम में तो मुश्किल जाएगा फिर। और कोरोना टाइम में क्या हमेशा ही मुश्किल जाएगा, क्योंकि रोलिंग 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 में अगर अगला धंधा तुमको दो महीने लेट मिला, उसका एडवांस नहीं मिला, तो यहाँ के पेमेंट नहीं कर पाओगे, सैलरीज नहीं दे पाओगे, प्रेशर आएगा। फिर वो वो तो ये तो स्टेबल एग्जैक्टली यही चल रहा है, क्योंकि मैं जानता हूँ एक एंटरप्रेन्योर का दर्द मैं समझता हूँ, तो इसीलिए पर धंधे का नेचर ही वैसा है और कोरोना टाइम में और भी अनसर्टेन है।
यही यही ये यही दिक्कत अभी चल रही है सर मेरे साथ।
तो तुमको एक ऑल्टरनेट कुछ प्रोडक्ट्स, कुछ ऐसी चीजें अपने धंधे में तुमको लानी पड़ेंगी, वो तुम सोचोगे अपने उस उसमें मार्केट में इसमें ये करके देखो कि मैं ऐसा क्या ये चालू रखूँ जिससे कुछ रेगुलर इनकम आता रहे और जिससे मेरे रेगुलर खर्चे निकलते रहे। आर्किटेक्चर का धंधा तुम्हारा अच्छा चलेगा, पर वो पैसा बल्क में आता है और गैप गैप में आता है। जब वो पैसा आएगा तब वो ठीक है, लेकिन रेगुलर खर्चे चलाते रहने के लिए तुमको कुछ प्रोडक्ट्स या कुछ दूसरी ऐसी सर्विसेज शुरू करनी चाहिए जिससे रेगुलर स्टेबल पैसा आता रहे। तुम समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूँ?
मैं समझ रहा हूँ सर कुछ रिपेयर मेंटेनेंस की एएमसी वगैरह या कुछ इस तरह की चीजें मतलब इसमें जो बैक में टी, टीम अब काम करती रहे रेगुलर और कुछ इस तरह का पैसा आता रहे तो वो भी।
यस, आता रहे।
लेकिन अभी दिक्कत सर वही है कि अभी मेरा स्टार्टअप है, अब मुझे क्लाइंट भी मैं ऐसे आप जैसा आप बता रहे हैं कि ऐसे क्लाइंट को मतलब साइड में कर दो, अब मेरे लिए जो भी क्लाइंट है वो मेरे लिए बहुत प्रेशियस है इस वक्त, चाहे वो छोटा भी आता है या बड़ा भी आता है, तो मैं किसी को ना भी नहीं कह सकता।
या, यार पेम, पेमेंट नहीं करता तो कहाँ का प्रेशियस हुआ भाई? कैसे प्रेशियस हुआ अगर पेमेंट नहीं करता है तो? Customer is king, but which customer is king? Paying customer is king. तो इस बारे में थोड़ा तुमको सोचना पड़ेगा। अगर पेमेंट नहीं करता है तो मेरे हिसाब से तो प्रेशियस नहीं हुआ भाई वो।
हम्म सोचना पड़ेगा इसके लिए भी मतलब।
सोचना पड़ेगा ना कि भाई मैं कौन सी पार्टियों से डील कर रहा हूँ। कुछ कुछ पार्टियाँ बहुत तंग आती हैं, तो तुम्हारे बिजनेस में वो दम होना चाहिए कि उस पार्टी को मना कर सको।
हम्म।
भाई वो धंधा करने बैठा तो तुम भी तो धंधा करने बैठे हो ना, हम बेवकूफ थोड़ी हैं जो चैरिटी करने के लिए बैठे हैं।
हम्म
करेक्ट है ना?
बिल्कुल।
हाँ, तो वो थोड़ा सा सोचने की बात है विकी कि तुम जो है तो अच्छे क्लाइंट्स के साथ काम करो। ऐसी पार्टियाँ भी हैं जो बराबर टाइम पे पैसा देती हैं, है कि नहीं है ऐसी पार्टियाँ?
हम्म हम्म, ऐसे भी है।
तो ऐसी पार्टियों के साथ अच्छा काम करके दो और ऐसी ही पार्टियों के साथ डील करो जो तुम्हारा दर्द समझे। जो पार्टी तुम्हारा दर्द नहीं समझती वो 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 कस्टमर किंग नहीं है। वो कैसे प्रेशियस हुआ तुम्हारे लिए? उनको प्रेशियस बोलना ही अपने आप में गलत है कि यार क्लाइंट मिल रहा है तो ले लो, अब वो तंगा रहा है पैसे के लिए, वो तुम्हारा दर्द समझ नहीं रहा है।
अब वही है सर स्टार्टिंग में अभी मेरे लिए मतलब मुझे बस ये लगता है कि किसी तरह से बिज़नेस मेरा क्योंकि ग्रो में स्टार्टअप है तो मैं चाहता हूँ मुझे बस क्लाइंट आए और मैं थोड़ा सा कोशिश करूँ कि अपनी तरफ से उसको जितना वो कर सकूँ।
ठीक है ठीक है। हाँ। मैं समझ गया, मैं समझ गया, ठीक है, क्योंकि ये ऐसा बोलना आसान लगता है, पर चलो भाई कोई क्लाइंट मिला तो मेरे को करना है, भले लेट पेमेंट दे, मेरे को इसके साथ काम करना है।
हम्म।
पर भाई पर भाई मैं अपने टीम को बोल सकता हूँ कि यार पैसा नहीं आया तो सैलरी नहीं दूँगा, ये तो गलत हो जाएगा ना।
हम्म।
मैं तुम फैमिली को बोल सकते हो क्या यार इस महीने आधा ही राशन मंगवाओ, क्योंकि ये तो नहीं बोल सकते ना।
यस।
तो मतलब एक रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम होना चाहिए, धंधे का एक कंपोनेंट ऐसा भी होना चाहिए जो रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम देता रहे, क्योंकि पार्टी से कब पैसा आएगा मुझे पता नहीं है।
हम्म। तो एक चीज ये डालनी पड़ेगी, ये मतलब इसके लिए प्लानिंग करनी पड़ेगी पहले सबसे पहले।
तो वो उस डालनी पड़ेगी, करनी पड़ेगी, करनी नहीं, नहीं तो क्या होगा विकी, तुम कॉन्स्टेंटली प्रेशर में रहोगे, तुम्हारी हेल्थ खराब हो जाएगी एक दिन।
हम्म।
कॉन्स्टेंटली स्ट्रेस में रहोगे, कॉन्स्टेंटली तुम स्ट्रेस में रहोगे, तुम्हारी फैमिली स्ट्रेस में रहेगी, तुम फैमिली के लिए कभी कुछ प्लान नहीं कर पाओगे, बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए कभी कुछ तुम प्लानिंग ही नहीं कर पाओगे, क्योंकि प्लानिंग के लिए पैसा लगता है भाई। तो ओवरऑल सिर्फ ऐसे Business Model पे डिपेंडेंट रहना जहाँ सब कुछ क्लाइंट पे डिपेंडेंट है, वो पैसा दे चाहे ना दे, काट के दे, जब दे, दो महीना लेट दे, तीन महीना, ये तो कोई धंधा नहीं हुआ ना।
बिल्कुल।
मतलब ये एक धंधे का कंपोनेंट ठीक है, पर पूरा ही धंधा अगर ये है तब तो गड़बड़ है ना भाई।
हम्म। हम्म।
तुम कितने भी टैलेंटेड रहो, कितने भी ये रहो, और धीरे, मैं तो सबसे पहले बोलता हूँ धीरे से समझो कौन से क्लाइंट के साथ काम करना। अभी ठीक है, अभी मजबूरीवश तुम कोई लेट भी पेमेंट करता है करता है, पर धीरे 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 वो क्लाइंट जो तुम्हारे Business Model में फिट हो उन्हीं के साथ काम करो, जो टाइम पे पैसा दे और उसको अपनी जबरदस्त सर्विस दो, ताकि वो और अपने जैसे अच्छे क्लाइंट्स ला के दे। वो क्लाइंट जो तुमको पेमेंट्स के लिए तंगाता है, न वो न खुद कभी ग्रो करेगा न तुमको ग्रो होने देगा।
हम्म।
जो अच्छी पार्टियाँ रहती हैं, जो ग्रो करती हैं, वो टाइम से पेमेंट भी करती हैं,
Yes, true.
है ना। तो ऐसी पार्टियों के साथ मत डील करो जो तुमको तंगाते हैं।
हम्म।
ठीक है, अभी इनिशियल स्टेज है, स्ट्रगलिंग फेज है, तो ठीक है, चलो कर लिया, पर फिर इन that case एक एडिशनल सोर्स ऑफ इनकम ऐसा रखो जो तुम्हारे रेगुलर खर्चों का वो प्रेशर ना आए तुम्हारे ऊपर,
हम्म।
कि यार ये सब मैं पूरा धंधा कर रहा हूँ, दिख रहा है यहाँ काम चल रहा है, वहाँ काम चल रहा है, पर साला बच्चे की फीस देने के लाले पड़ गए हैं, तो ये तो, तो ऐसा तो धंधा कोई काम का नहीं रहा ना। मैं अपनी सैलरी नहीं दे पा रहा हूँ लोगों को, लोग दुखी बैठे हैं,
हम्म।
तो तुमको एक ये एक मॉडिफिकेशन इसके बारे में तुमको सोचना चाहिए।
ठीक है सर, इस पर मैं वर्किंग करना शुरू कर देता हूँ।
हाँ, कि जिसमें रेगुलर पैसा अपना जो है वो आता रहे, आ, भले उसमें प्रॉफिट ज्यादा ना हो, क्योंकि तुमको जब पार्टी से वो पूरा बल्क में पैसा मिलेगा तुमको प्रॉफिट मिल जाएगा, पर एक रेगुलर खर्चे चलाने के लिए दिमाग, दिमाग पे प्रेशर ना आए उसके लिए तुमको एक ये करता, एक ये रहना चाहिए, और एक बंदा जो तुम्हारा इस धंधे को मेंटेन करता रहेगा ताकि तुम बड़े प्रोजेक्ट्स पे तुम फोकस कर सको।
हम्म। हम्म, कम हो लेकिन रेगुलर आता रहे। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
ऐसा प्लान बनाओ अपना।
ठीक है सर, मैं इस पर वर्किंग करता हूँ। Thank you.
Hmm, Okay, any other question?
Yes sir.
और ये सिर्फ तुम्हारे लिए, तुमने बड़ा अच्छा सवाल पूछा है, सब पे लागू होता है, खास करके ऐसे कॉमन क्वेश्चन है, खास करके ऐसा जहां पर पैसा जो है अटका रहता है, रुका रहता है, तो उस, उस उसमें हमको सिर्फ उसी मॉडल पे डिपेंडेंट रहने से आदमी तो पागल हो जाएगा छह महीने में।
नहीं, बहुत सा ये कॉमन कॉमन क्वेश्चन है, ये बहुत बड़ा कॉमन है। जी। जी। जी।
Hello sir.
Yes, any other question?
Yes sir, hello.
हाँ, श्रीनिवास लोखंडे बोलो।
हाँ sir, good morning, good morning.
Good morning.
Sorry sir, आज मैं थोड़ा ड्राइव कर रहा हूँ, थोड़ा अकोला जा रहा हूँ, थोड़ा इंटरेक्ट नहीं ज़्यादा कर पाया। सर अभी जो सर, अभी जो बात हो रही थी उससे मैं भी रिलेट करता हूँ। धंधा तो कर रहे हैं, तो पिछली बार भी आपको बोला था कि एरिया बाइंडिंग और वो लिमिटेड कस्टमर्स होती है, कंस्ट्रक्शन बेस में ज़्यादा काम कर रहे हैं तो, तो ब्रॉड रेंज हो गया, हमने ठीक ठाक अभी दस बारह कंपनियों का मेंटेन कर रहे हैं, लेकिन उतना सेल नहीं हो पाता है। और अ, जो अभी की पर्सन से उतना करना उनके लिए काम बहुत ज़्यादा हो जाता है जितना स्टाफ है उसके लिए, तो और सैलरीज पे करना उतनी ताकत भी नहीं रहती। और बहुत बार ऐसा होता है कि खुद के लिए सैलरीज तो कैसे भी कर लेंगे, लेकिन खुद के लिए निकालने के लिए पैसे नहीं रहते, खुद की जेब में कुछ बाकी नहीं रहता और सैलरी और करते करते बहुत दिक्कत हो जाती है सर ऐसे करते करते।
हम्म हम्म हम्म
आज काम अच्छा हो रहा है और अच्छे अच्छे एम्प्लॉइज और बढ़ाने हैं, सेल्स पर्सन बढ़ाने हैं, लेकिन वो आएंगे तो फिर से उनकी सैलरी का प्रॉब्लम हो जाएगा, यही डर रहता है। और अभी हमारे यहाँ पे एक्चुअली अभी एक रिसेप्शनिस्ट था जो अभी गोडाउन, ट्रांसपोर्ट, बैंकिंग वगैरह ये सब आउटडोर एक्टिविटीज पूरा देख के ऑफिस संभाल, ऑफिस एज रिसेप्शनिस्ट करके भी संभालता था। अभी उसने कल बता दिया कि सर मेरा अगले महीने से नहीं जमेगा। अ, अभी वो पाँच छः साल से था, मैंने उसको बोल दिया ठीक है नहीं जमेगा नहीं जमेगा, दूसरा कोई है तो बता, या फिर अ, दूसरा आने तक रुक, मैं सर्च करता दूसरा। लेकिन मैं मुझे ही कल नींद नहीं आई कि अरे ये चला गया तो इसको तो सब पता है, पाँच छः साल से अपने पास यहाँ पे है, पूरी दो चार पाँच लाख भी कस्टमर से कैश लानी है तो अपने को टेंशन नहीं है। शाम में ऑफिस बराबर बंद कर रहा है नहीं बंद रहा है अपने को टेंशन नहीं है। लेकिन ये अगर निकल गया तो नया बंदा कौन आएगा कैसा आएगा फिर से वो इंटरेक्ट होना पड़ेगा हर चीज में कि उसने शटर बंद की कि नहीं की बराबर कैश ला रहा है क्या वो कहाँ है कैसे है ये ये फिर से हेडेक चालू हो जाएगा। तो ये सब <laughs> ऐसा लगता है ये तो चलने वाला है ये सब रहेगा ही बिजनेस है। तो
अगर अगर तुम्हारे पास रेगुलर इनफ्लो, ट्रेनीज का रेगुलर इनफ्लो अगर नहीं है तो ये तो वही बात हो गई ना कि भैया प्यास लगने पर अपन गड्ढा खोद रहे टिपिकल are to वाली बात हो गई ना, बंदा चला गया, अब मैं ढूंढ रहा हूँ। हमारे पास बैकअप प्लान में तो कोई रहना चाहिए था ना कि अगर ये चला जाता है तो उसको जो है जो वो रिप्लेस कर सके, ये कर सके।
एकदम सही सर मैं बैकअप प्लान के लिए एकदम अभी पाँच छह साल से है और अपन यही सैलरी करते करते अगर अपने को एडजस्टमेंट करके अपन दे रहे हैं हर महीने और दे नहीं सकते ऐसी बात नहीं लेकिन वही रोटेशन में स्टॉक में पैसे अटके रहते हैं। तो अ, मुझे खुद के लिए जेब खर्चे के लिए पैसे निकालने को प्रॉब्लम जाता है तो फिर और एक एम्प्लॉय वैसी टेक्निक करके बढ़ाना तो वो डेड एक्सपेंसेस हो जाते हैं इस डर से मैं करते हैं।
ये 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 इसलिए ये इसलिए श्रीनिवास कि तुम्हारा स्ट्रैटेजी के हिसाब से काम नहीं चल स्ट्रैटेजी शीट के हिसाब से काम नहीं चल रहा है। टीम अपने हिसाब से कर, टीम को पता नहीं है धंधे में बिज़नेस में क्या चल रहा है, क्या पोजीशन है।
हाँ सर ये
टीम ऐसा नहीं कि काम नहीं करना चाहती, पर टीम को रियलिटी का ही पता नहीं है कि यार कितना धंधा चाहिए है।
हाँ,
टीम को रियलिटी का ही पता नहीं कि यार वहाँ पर पेमेंट का कितना प्रेशर है। क्योंकि क्या होता है, हम अपने अकाउंट्स अपनी टीम के साथ डिस्कस नहीं करते हैं। तो टीम को लगता है नहीं यार वो पैसा आ रहा है, वो सर दे रहे हैं, मेरे को तो अपना जॉब करना है, ये करना है।
बराबर
हम टीम को अपनी स्ट्रेटेजी का हिस्सा नहीं बनाते, हम टीम को अपनी प्लानिंग का हिस्सा नहीं बताते, और उसमें उनका भी दोष नहीं, क्योंकि हम ही बता नहीं, बताते नहीं है उनको। हम हम पैसों के बारे में तो बिल्कुल ही डिस्कस नहीं करते, क्योंकि हमको लगता है कि वो कंपनी का इनकम देख के, ऐसा नहीं है, वो लोग समझदार है, उनको पता है कि भैया जो प्रॉफिट है वो कंपनी का बचता है, जो कलेक्शन आ रहा है वो कमाई नहीं होती, जो प्रॉफिट है वो कमाई होती है। तो जब उनको पूरा कंपनी की फाइनेंशियल स्थिति पता रहती है, हम बताएँगे, शेयर करेंगे, स्ट्रेटेजी शीट में डिस्कस करेंगे और उनको बोलेंगे कि बताओ भाई हम सब मिलकर के आगे कैसे ये बिजनेस बढ़ा सकते हैं, तो आइडियाज उन्हीं के पास से हमको लाना पड़ेगा कि यार ये चीज की बिक्री कैसे बढ़ा सकते हैं, इस चीज की बिक्री कैसे बढ़ा सकते हैं। हुआ यह कि पूरा तुमने सब कुछ अपने ऊपर ले लिया है, ठीक है ना। उनको क्लैरिटी नहीं है कि धंधे में प्रॉफिट का परसेंटेज क्या है, ये भी उनको क्लैरिटी नहीं है। तुम, मैं फिर से बोलूँगा श्रीनिवास कि तुम ये जो स्ट्रेटेजी शीट है, मुझे पता नहीं तुमने अपनी टीम के साथ बैठ करके वो पूरा डिस्कस किया है कि नहीं किया है। तुम ये डिस्कस तो करो, अभी जैसे ये बता रहा था ना वाघमारे जैसे बता रहा था, टीम के साथ डिस्कस करोगे तो तुमको वो आश्चर्यचकित कर देंगे अपने आइडियाज से और अपने अलग अलग विचारों से कि किस तरीके से धंधे को बढ़ाया जा सकता है।
वही
बट the thing is, हमको लगता है सब कुछ मुझे करना है और इनसे काम लेना है।
ठीक है ना? इशू ऐसा नहीं है, सबको, हम सबको मिलकर के करना है। स्ट्रैटेजी शीट के हिसाब से पूरा प्लानिंग करो और देखो कि हर चीज का सॉल्यूशन तुमको मिल जाएगा। मैं अभी इस, इसमें इतना ही ये बोल सकता हूँ, मुझे पता नहीं मेरी आवाज तुम तक पहुंच भी रही है कि नहीं पहुंच रही है, बट खैर एनीवे तुम ये वीडियो देख सकते हो। टीम के प्रॉब्लम ये सब जो है टीम, क्योंकि टीम के बगैर कुछ नहीं हो सकता, और टीम को अगर हम बिजनेस में इन्वॉल्व नहीं करते हैं तो वो लोग नौकरी करते रहेंगे और बोलेंगे भैया सैलरी दो हमको, सीधी सी बात है। उनको जब तुम एक पार्टनरशिप लेवल पे लेके आओगे, जब तुम उनको डिसीजन मेकिंग का हिस्सा बनाओगे, तब जाके वो भी ओनर बनते हैं और तब जाकर के काम। तुम अकेला सब हेडेक अपने ऊपर ले लोगे तो फिर सोचते हैं अकेला एक, एक दिमाग बेहतर है कि दस दिमाग बेहतर है? दस दिमाग बेहतर है ना। पर वो जो दस दिमाग और हैं उनको अगर मैं यूज ही नहीं कर रहा हूं और मुझे लगता है मैं ही सब कुछ ये करूंगा, तो फिर ऐसी स्थिति होगी। तो मुझे ऐसा लगता है तुम एक पूरा स्ट्रैटेजी शीट मीटिंग लो, दोपहर से सुबह नौ बजे से लेके शाम को चार बजे तक, और उनके साथ में डिस्कस करो और देखो कितने अच्छे अच्छे आइडियाज लेकर के आएंगे कि जिसमें उनकी भी ग्रोथ हो, कंपनी की भी ग्रोथ हो, तुम्हारी ग्रोथ तो होगी ही होगी, उसी में रहेगी। जिसमें उनको समझाना पड़ेगा कि देखो भाई इतना प्रॉफिट है, तुम्हारा, तुम लोग की सैलरी में इतना जाता है, कैसे करें, कौन क्या, कैसे कोई कंट्रीब्यूट करेगा, क्योंकि तुम लोग सिर्फ नौकरी पेशा लोग नहीं, we are all partners in this. उन पे विश्वास तो करके देखो, फिर देखो कैसे आ, सब इंप्रूव होता है, राइट? तो श्रीनिवास, मुझे पता नहीं मेरी आवाज तुम तक जा रही है कि नहीं जा रही है, बट then
sir अभी आ रहा है, थोड़ा नेटवर्क इशू जा रहा है रोड पे सर अभी यहाँ पे।
हाँ, तो तुम बाद में अभी जो मैंने बोला उसका वीडियो देखना, तुम टीम को इन्वॉल्व करके एक पूरी स्ट्रेटेजी शीट मीटिंग करो, एटलीस्ट 80% प्रॉब्लम्स तुम्हारे हल हो जाएंगे।
Yes yes
I am sure of that.
sure sir, sure sure. मैं बहुत सीरियसली सर ये स्ट्रेटजी शीट पे करना है करके मैंने सीरियसली सबके साथ डिस्कशन किया है, लेकिन वो जो टाइम आज सर ये काम है आज सर।
मैं ऑफिस में ऐसे करते करते हमको दिन नहीं मिल रहा है कि करना है, तो संडे बैठना है उसके ऊपर, संडे के। हेलो, हाँ सर, हेलो।
आ, मेरी आवाज आ रही है ना? हम्म, थोड़ा डिस्कनेक्ट होके फिर कनेक्ट हुआ। तो हाँ रंजीत मेरी आवाज अगर आ रही है तो थम्स अप दो मेरे को एक। ओके ओके यस सो ये एक और ये हो गया। एनी अदर क्वेश्चन? किसी को कुछ पूछना है, कोई बात करना है?
हाँ सर हाँ सर मैं गुंजन हाँ सर हमारा क्या है पब्लिकेशन का काम है।
हाँ गुंजन, गुंजन जी चलिए अब, अब हाँ।
तो पूरे राजस्थान हमारे जो डिस्ट्रीब्यूटर और रिटेलर वगैरह हैं उनको हम जैसे बुक्स भेजते हैं तो सबका यही काम है कि पेमेंट जैसे नेक्स्ट माल जाता है तो अगले माल पे पिछले माल का पेमेंट करते हैं। तो उनको सारे कंपटीटर इसी बिहाफ पे काम कर रहे हैं और उसमें एक वो और है कि हमारा माल वापसी जैसे कोई एग्जाम हो गई उस एग्जाम की बुक्स का रिटर्न का वो रहता है और वो रिटर्न का परसेंटेज जो हम तय करते हैं उससे हमेशा ज्यादा ही आता है, मतलब जो बहुत ज्यादा आता है उसका। तो इस चीज पे हम कैसे कमांड कर सकते हैं, क्योंकि सारे कंपटीटर उसी बिहाफ पे काम कर रहे हैं सभी।
हम्म।
यदि हम टाइट हो जाते हैं तो फिर हमारे माल की दुकानदार डिमांड कम कर देते हैं, मतलब निकाल के दिखाते नहीं है, ऐसा कुछ रहता है।
ओके ओके तो आप ये मतलब प्रिंटेड बुक्स आपकी रहती है ना?
नहीं, हाँ, प्रतियोगी परीक्षाओं की बुक्स रहती हैं।
ओके ओके हम्म हम्म।
तो वो मार्केट का कॉन्सेप्ट ही ऐसा हो गया कि ज्यादा पैसा मार्केट में ही फंसा रहता है। जो ऑनलाइन जाता है वो तो बहुत, वो तो तुरंत हो जाता है, लेकिन जो ज्यादातर जब तक एग्जाम नहीं होती तब तक उसका पूरा क्लियर भी नहीं होता, और जो उसका माल वापसी का रेशो होता है वो भी बहुत ज्यादा हो जाता है कई बार।
हाँ हाँ ये क्योंकि अनसर्टेन है ना, कितने लोग खरीदेंगे, क्या ये करेंगे, ये तो बेसिक आपके कॉम्पिटिटर भी परेशान है, आप भी परेशान। ये मतलब आपके कॉम्पिटिटर कर रहा है इसलिए आप कर रहे हैं, ये तो कोई जस्टिफिकेशन नहीं हुआ। In the sense that competition भी परेशान है, वो भी जो कर रहा है वो ठीक नहीं कर रहा है, उन, उनके भी माल वापसी होती है, सबकी होती है।
हाँ सर।
बेसिक Business Model ही गलत है। आपको मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से आपको ऑनलाइन सिस्टम्स में जाना चाहिए, उसमें ये करना चाहिए जहां पे छपाई का मेन खर्चा छपाई का और उसका होता है, होता है कि नहीं होता है?
वो हमारा खुद का यूनिट है।
हाँ, तो बेसिकली प्रिंटिंग का जो धंधा है अब ग्रेजुअली पूरा ऑनलाइन सिस्टम्स और उसके आने के बाद में प्रिंटिंग का, कागज का, इसका उसका, ट्रांसपोर्टेशन का, हैवी किताबों को भेजने का, ये सब करने का जो धंधा है, ओवरऑल अब ये धंधा जो है वो आउटडेटेड हो रहा है और आपको अब ऑनलाइन सिस्टम्स में आना चाहिए, जिससे आपको भी कॉस्ट कम पड़ेगी, आपके कस्टमर को भी कॉस्ट कम पड़ेगी और ये सब झंझटें जो है वो सब नहीं रहेंगी। तो आपके कॉम्पिटिटर अगर करते हैं
जी सर, ये सर हमारा और जो ओवरऑल कंपटीटर दूसरे हैं उनसे हमारी लागत कम आती है, और वैसे देखा जाए ओवरऑल पर प्रोडक्ट भी हमें बचता है, लेकिन जो मार्केट का कॉन्सेप्ट है ना माल वापसी वाला और पेमेंट एडवांस ना आकर के, मतलब बहुत कम रेयर होते हैं, दस परसेंट ही एडवांस देते हैं जिनका बहुत ज्यादा वो चलता है, बाकी तो माल बिकने के बाद ही देते हैं।
अगेन इसका अब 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 पूरा मार्केट ही धन लॉस में काम कर रहा है और तो आप अगर उसका हिस्सा बने रहना चाह मतलब आप उसका हिस्सा हैं तो अब मैं क्या बोल सकता हूँ? इस मॉडल को तो चेंज करना ही पड़ेगा हमको। ये तो और आप, ऐसा भी नहीं कि कोई आपका कॉम्पिटिटर बहुत खुश है, सभी लोग दुखी हैं। तो ये तो बेसिक Business Model ही गलत है, जहाँ पर कोई प्रॉफिटेबिलिटी की चांस ही नहीं बनती है।
सर
इसमें तो क्या, इसमें तो प्रॉफिट निकालना बहुत ही मुश्किल काम है इसमें तो।
जी सर। और सर ऐसा हो सकता है कि जैसे हमें किसकी किसके शॉप पर हमें मतलब कितना माल पड़ा है ये हमें पता हो पहले से।
सर मैं
आपको एडवांस में काम करना है कि भाई पैसा आएगा तो हम उतनी किताबें भेजेंगे, उतना हमारे माल में दम होना चाहिए, उतनी हमारी मार्केटिंग होनी चाहिए, उतनी हमको डिमांड क्रिएट करनी पड़ेगी। अगर हम माल भेज देते हैं और वेट करते हैं पैसे के लिए कितना आएगा आएगा कि नहीं आएगा, या माल ही वापस आ जाएगा, तो ये तो
नहीं सर कई कई पार्टियाँ ऐसी हैं जो काफी सालों से जुड़ी हुई हैं बीस बीस साल से तो उनका रिकॉर्ड तो उनको तो जैसे ही वो ऑर्डर देते हैं उनका तो हमें भेजना कंपलसरी हो जाता है।
पर वो पेमेंट कर रहे हैं क्या टाइम से?
हाँ पेमेंट करते हैं वो लोग लेकिन जो नई पार्टियाँ जोड़ने के हम इसको बढ़ाना चाहते हैं तो नई पार्टियाँ जो पहले कभी किसी कारण से किसी इशू की वजह से टूट गई थी अब उनको दोबारा जोड़ते हैं तो वापस उनमें कई पार्टियाँ ऐसी होती हैं जो पेमेंट रोकने वाले पोजीशन पे आते ही तीसरे बिल के बाद उनसे संबंध खराब हो जाते हैं।
वो आप हाँ तो ये बेसिक मॉडल ही गलत है ना। अगर वो पेमेंट बिना पेमेंट के आप कैसे कोई चीज दे सकते हैं? मतलब वो पार्सिव जुड़ने के लिए उनको उधारी में माल देना, ये तो कोई Business Model नहीं हुआ ना कि सिर्फ चलो कस्टमर चाहिए इसलिए हमको, भाई धंधा वहाँ होता है जहाँ माल के एवज में पैसा मिले। अगर कोई पैसा रोक देता है आपको, वो तो धंधा हुआ नहीं ना।
सर मैं बात करना चाहता हूँ सर इसमें।
तो ये तो आ, आ, कोई बिजनेस हुआ ही नहीं, ये तो Business Model ही गलत है। आपका कॉम्पिटिटर कर रहा है और 20 साल से चल रहा है इसलिए सही है, ये तो आ, बात नहीं हुई ना। आपकी इनकम कहाँ से जनरेट होगी, आपका बिजनेस कैसे बढ़ेगा? आपका बिजनेस नहीं बढ़ रहा है एक्चुअली, आपकी उधारी बढ़ रही है। आपको लग रहा है हाँ चार नए कस्टमर जुड़ गए, पर चार नए कस्टमर जुड़े तो मतलब उतना न, उतना आपका प्रॉफिट भी बढ़ना चाहिए ना, उतना पेमेंट आपको मिलना चाहिए। तो या तो आप एडवांस पे ही भाई जितना पैसा आएगा उतना हम लोग माल भेजेंगे, अगर आप नहीं दे सकते तो मत लो माल। और ऐसी पार्टियों के साथ
तो सर फिर इसका ये रिजल्ट होता है ये रिजल्ट होगा मान लो जिनसे पहले से हैं जो कंपटीटर हैं वो लोग फिर आगे हो जाते मतलब उनका उनकी डिमांड ज्यादा
आगे आगे कैसे होंगे मुझे बताइए? उधारी पे अगर काम कर रहे हैं तो आपको लगता है आगे हो रहे हैं, पर वो भी उसी गलत मॉडल में फंसे हुए हैं। वो कैसे आगे हो रहे हैं आपसे मुझे बताइए, अगर उधारी पे दे रहे हैं तो? उनको कस्टमर मिल रहा है लेकिन धंधे में आपसे आगे नहीं हो रहे हैं वो।
जी
ये बेसिक कंसेप्ट की मैं बात कर रहा हूँ गुंजन जी, मैं आपके धंधे का नहीं और इसीलिए शायद मैं ऐसी बातें कर सकता हूँ जो जो है एक आउटसाइडर्स पर्सपेक्टिव में दे रहा हूँ। वो कैसे आपसे आगे जा रहे हैं मुझे ये बताइए। आपसे आगे ऐसे जा रहे हैं कि माल ज़्यादा दे रहे हैं, वो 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 आगे जाना नहीं हुआ। अगर प्रॉफिट बढ़ता है तब आगे जाना हुआ। वो आपसे प्रॉफिट में कैसे आगे जा रहे हैं मुझे बताइए।
जी सर।
मैं तो ऐसे ही सवाल पूछूँगा आपसे। बे, बेसिक Business Model ही गलत है जिसमें फंसे हुए हैं हम। अरे कोई दूसरा ऑर्डर कोई दूसरा लेके जाएगा, दूसरा ऑर्डर लेके जाने में फ़ायदा तब है अगर उसको पूरा पेमेंट मिल रहा है तो। ऑर्डर लेके जाना बड़ी बात नहीं है, पैसा मिलना बड़ी बात है, वो होता है धंधा।
जी
तो आपका कॉम्पिटिटर कोई खुद का भला नहीं कर रहा है या आपका नुकसान नहीं हो रहा है, बल्कि उधारी में वो अपना नुकसान कर रहा है। तो उसको उस उस ढंग से देखना छोड़ दीजिए कि अरे ऑर्डर वो उठा के ले गया, अरे उसको पेमेंट, अगर हमारा पेमेंट हमको तीन महीने बाद मिलता है, एक तो सबसे पहली बात यह है कि जितना पेमेंट डिले होते जाता है होते जाता है होते जाता है, उसका वो पेमेंट मिलने के चांसेस कम होते जाते हैं, राइट?
जी।
ठीक बोल रहा हूँ?
बिल्कुल।
पेमेंट जितना डिले हुआ, तीन महीना डिले हुआ पेमेंट, छह महीना डिले जो पेमेंट हुआ उस वो छह महीना डिलेड पेमेंट मिलने के चांसेस कम हो जाते हैं। जो पेमेंट नौ महीना डिले हो गया वो मिलने के चांसेस और भी कम हो जाते हैं।
जी
और ऊपर से माल वापसी का भी है,
जी।
ठीक है। और हम हम जहाँ से पेपर लेते हैं, हम जहाँ से स्याही लेते हैं, हम जहाँ से प्रिंटिंग मटेरियल लेते हैं, उनको तो पूरा पेमेंट कर रहे हैं, कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं?
एडवांस में देना पड़ता है उनको तो पहले ही देना पड़ता है।
हाँ हाँ हाँ, वो एडवांस में दे रहे हैं, यहाँ उधारी में बांट रहे हैं। ये कैसा धंधा हुआ भाई? सिर्फ कॉम्पिटिटर कर रहा है इसलिए मैं भी करूँ? ये तो मुझे समझ में ही नहीं आ रहा है। आप पूरा एक एक, एक रुपया एडवांस देखो, वो तो बराबर अपना एडवांस आपसे ले रहा है ना, ले रहा है कि नहीं ले रहा है?
लेबर का पैसा भी पहले ही लग जाता है।
मतलब हाँ गुंजन जी, आप अदरवाइज मत लीजिए, मैं जो आपसे बात कर रहा हूँ, आपका शुभचिंतक हूँ इसलिए बोल रहा हूँ।
जी।
वो तो अपना पैसा बराबर आपसे ले लेता है ना पूरा, क्योंकि धंधा करने वो भी बैठा है, आप भी धंधा करने बैठे हो। वो तो अपना पूरा पैसा लेकर के ही आपको माल सप्लाई करता है,
जी सर।
उसको पूरा पेमेंट आपको करना है। यहाँ पे हम चैरिटी करने बैठे हैं। अगर ऐसा कोई अरेंजमेंट होता कि भैया मेरे को यहाँ से पेमेंट मिलेगा तो मैं आपका पेमेंट करूँगी, तो भी एक बार समझ में आता था।
हम्म,
वो तो अपना पूरा पैसा ले लेता है ना।
ऐसा नहीं है सर, लेबर भी तीस दिन बाद ही पेमेंट मांग लेती है।
हाँ, फिर क्यों नहीं मांगेगा भाई, क्यों नहीं मांगेगा?
हम्म,
बेसिक Business Model ही गलत। मैं ये वही बात हो गई जो मैं विकी गौतम जी से कर रहा था, मेरे को उम्मीद है आपने सुना।
हाँ सेम प्रॉब्लम सेम प्रॉब्लम है।
वो मॉडल ही गलत है। क्यों आप इस धंधे में हैं? आपको अब कंप्लीटली मॉडल सिर्फ कॉम्पिटिटर कर रहा है और 20 साल से चल रहा है, उससे वो सही और जायज नहीं हो जाता। और ये इस बात से बिल्कुल मत डरिए कि उधारी मैं नहीं दूँगी तो कॉम्पिटिटर उधारी में दे देगा। अरे कॉम्पिटिटर अपना खुद का नुकसान कर रहा है, आप खुश हो जाइए।
कि कॉम्पिटिटर अपना नुकसान कर रहा है।
जी
ऑर्डर सप्लाई करना धंधा नहीं होता, पैसा मिलना धंधा होता है।
जी सर।
मैं गुंजन जी थोड़ा सा टफ टोन में बात कर रहा हूँ, आपके बड़े भाई जैसा हूँ, I am like your uncle, I am like your, इसलिए मैं ऐसी बात कर रहा हूँ, प्लीज आप अदरवाइज ना लें, ठीक है ना।
नहीं नहीं सही बात है सर।
दो टूक बात करूँ और जो सही बात है वो मैं कर रहा हूँ। गुंजन जी, धंधा दोनों तरफ से होता है, माल सप्लाई करना is not धंधा, पैसा मिलना इज धंधा। आपका सप्लायर तो बराबर अपना पैसा लेता है कि नहीं लेता है?
वो तो जैसे ही कस्टमर आता है, कस्टमर लेके जाता है, वो पेमेंट देता है तब लेता है किताब।
हाँ हाँ, फिर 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 आपको, आप जहाँ से कागज खरीदती हैं, आप जहाँ से जो भी आपका प्रिंटिंग मटेरियल जहाँ से जो लेती हैं, जो ये करती हैं, वो तो आप तो अपना पेमेंट बराबर उधर कर देती हैं, पर खुद नहीं लेती हैं अपने कस्टमर से। तो ऐसे में कैसे धंधा चलेगा? कभी ग्रो हो पाएगा ऐसा धंधा?
सर कोशिश कर रहे हैं ऑनलाइन में शिफ्ट हो जाए, लेकिन ऑनलाइन में काफी अच्छा रिजल्ट मिल रहा है, लेकिन जो ऑफलाइन मॉडल है वो बहुत गलत है।
यस, ऑनलाइन,
ऑफलाइन मॉडल में रिजल्ट नहीं मिल पा रहा कोरोना के बाद से तो बिल्कुल ही।
हाँ नहीं, ये ये धंधा है ही नहीं, ये चैरिटी है। आप चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन चला रही हैं जिसमें कुछ मिल गया, कुछ कतरन, कुछ टुकड़े, कुछ मिल गए तो मिल गए। और देखो, जो पेमेंट मुझे आज मिलना चाहिए वो अगर चार महीने बाद मिलता है ना, तो वो पेमेंट पेमेंट नहीं होता, वो पेमेंट मिल के तुरंत खत्म हो जाता है, तुरंत, क्योंकि इतना उधार, इतना प्रेशर तब तक आ चुका होता है।
जी सर।
जो पेमेंट आज मिलना चाहिए वो चार महीने बाद मिलता है, तो कुछ बचता नहीं है, तुरंत खप जाता है, तुरंत खत्म हो जाता है वो। कुछ बचता है क्या?
जी सर, यही नहीं
नहीं बचता। बचेगा कब? जब आज का पेमेंट आज मिले। अब आज का पेमेंट मुझे चार महीने बाद मिल रहा है, तो इधर मेरे उधारी खर्चे तो बढ़ गए ना, मेरा स्ट्रेस बढ़ गया, ये सब बढ़ गया, वो पैसा आते ही तुरंत गायब हो जाता है।
सर यही हो रहा है।
हाँ, क्यों? क्यों? I am a businessman. और ये कभी एमबीए का प्रोफेसर नहीं बता सकता, उसने कभी क्योंकि सौ रुपए का भी धंधा नहीं किया, वो किताबी चीजें बताएगा। ये जो मैं बोल रहा हूं ना, मैं आपका दर्द समझता हूं, इसलिए मैं बोल रहा हूं। और आपने अपने पेमेंट सब कर दिए हैं सप्लायर को।
जी सर।
पेमेंट अगर चार महीने बाद मिलता है तो चार महीने बाद का payment is equal to zero, zero. Four months delayed payment is equal to zero,
बिल्कुल।
it is zero, कुछ नहीं बचता है आपके लिए। कहने को धंधा कर रहे हैं, कहने को इतने किताबें छाप रहे हैं, अरे भैया वो सब नहीं, कितना प्रॉफिट है, प्रॉफिट बता, प्रॉफिट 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 तेरा धंधा है।
जी। जी।
कितना काम फैला के रखा है, I am not impressed by that. तुम्हारा बैंक बैलेंस मेरे को बता, I am impressed by that, वो होता है धंधा।
जी सर।
गुंजन जी, क्या समझी?
जी सर। ये सही कह रहे हैं, सही है सर, यही प्रॉब्लम है।
विकी विकी क्या समझे?
सर ये है कि अब जो क्लाइंट हमें चूज करना है वो इस हिसाब से चूज करना है कि हमें मालूम रहे कि वो मतलब हम जो धंधा कर रहे हैं बिल्कुल ठीक डायरेक्शन में जा रहा है, मतलब हम चैरिटी करने नहीं बैठे या फिर अपना पैसा ही उसको लगा के दे रहे हैं, तो बेसिकली वो हमारे पैसे से अपना फायदा कर रहा है।
Exactly exactly. अच्छा, वो खुद भी ग्रो करेगा क्या ऐसे बिजनेस टैक्टिक से? लोगों का पैसा रोक के मेरा धंधा बढ़ सकता है क्या कभी? कभी नहीं।
नहीं कर पाएगा।
हाँ, तुम्हारा जो सप्लायर है ना, जो एडवांस में पैसा ले रहा है, वो ग्रो कर रहा है, क्योंकि वो साला वो कॉलर पकड़ के तुमसे पैसा निकालता है, वो उसको आता है धंधा करना।
बिल्कुल बिल्कुल।
तुम उससे कुछ नहीं सीख रहे हो, तुम अपने कॉम्पिटिटर से सीख रहे हो। ये क्या बात हुई भाई? नहीं, कॉम्पिटिटर ऐसा करता है तो मैं भी ऐसा करूंगा। हास्यास्पद है, मूर्खता है ये। अपने सप्लायर से सीखो जो पूरा पैसा लेकर के ही तुमको माल देता है। ये होता है धंधा। गलत Business Model में फंसे हो। अब इसमें मैं क्या तुमको ट्रेनिंग दूं भाई, जहां तुम्हारा Business Model ही गलत है? क्यों भाई रंजीत, Business Model ही गलत है तो उसमें मैं इस
sir इसमें कोई सजेशन कोई सजेशन ऐसा कि जिससे हम अपने नुकसान को कम कर सकें?
कुछ हो सकता है सर इसमें।
एडवांस पे काम कीजिए मैडम, थोड़ा कम धंधा होगा लेकिन प्रॉफिट ज्यादा होगा। Profit is business, not supply.
Sir बीच में ऐसा ट्राई किया था तो है ना, डिमांड ऐसा लगा कि डिमांड कम हो गई है, कुछ ऐसा।
डिमांड नहीं, प्रॉफिट की बात बताइए।
ठीक है सर।
डिमांड नहीं, डिमांड आप नहीं करेंगे, आपका कॉम्पिटिटर उधारी में देगा, वो धंधा नहीं होता। अगेन समझो गुंजन जी,
जी सर।
आपकी डिमांड कम हुई, मैं प्रॉफिट की बात कर रहा हूं। प्रॉफिट बढ़ाने का होता है धंधा बढ़ाना, डिमांड बढ़ाना नहीं। अगर सामने वाला पेमेंट नहीं करता तो डिमांड क्या होता है अभी, क्या what is demand? अगर पेमेंट नहीं मिलता तो what is demand? अगर पेमेंट नहीं मिलता तो डिमांड is मूर्खता। सिर्फ कॉम्पिटिटर कर रहा है इसलिए। सब लोग टेंशन, सब लोग टेंशन में आ गए हैं।
मानसिकता से बाहर निकलना पड़ेगा सर।
बोले यार अभी तक ही ठीक था, अजय सर से बात करके आज टेंशन में आ गए।
नहीं सर, बिल्कुल काफी कुछ अपने को कम धंधा करें लेकिन कैश पर
गुंजन जी हाँ, धंधा कम ज्यादा प्रॉफिट पे डिसाइड करो,
सर इसमें एक मुझे बात करनी थी सर।
जी सर।
सप्लाई पे नहीं।
मत डरो कि कॉम्पिटिटर उधारी का धंधा कर, खुश हो जाओ, उस साले को पैसा नहीं मिलने वाला है, वो और फिसलेगा। तुम उनके साथ काम करो जो पैसा देते हैं, because चार महीने delayed payment is equal to zero payment. मैं तो कभी इस धंधे में नहीं करूँगा, मैं निकल जाऊँगा उस धंधे से। मैं, आपने पांच सौ, फोर नाइनटी नाइन दिया था तब जाकर के आप उस ट्रेनिंग में आए थे। कई लोग बोलते हैं नहीं सर हम, मैं दो दिन अटेंड करूँगा फिर डिसाइड करूँगा पैसा देना। मैं बोल रहा निकल, नहीं करना तेरे साथ धंधा, ट्रस्ट है तो चार सौ निन्यानवे दे और पांच दिन का कोर्स कर। कई लोग नहीं निकल जाते, जा ये सिक्स थाउजेंड जमा करो तब ये तीन दिन का कोर्स में ये जो है स्ट्रेटेजी शीट ये वो। आपसे पहले पैसा लिया ना मैंने,
जी सर।
हाँ मेरा ये मॉडल है। अब कोई ट्रेनर उधारी में करता है तो कर भाई, मुझे पता है उसको नहीं मिलने वाला है पैसा, क्योंकि बाद में बोलेगा नहीं सर कोई फायदा नहीं हुआ, कोई ये नहीं हुआ, उसको नहीं मिलने वाला। और कोई करता है तो भाई उसका मॉडल है वो कर, मेरा मॉडल नहीं है। मैं पहले पैसा लेता हूं फिर सिखाता हूं, मेरा धंधा है, I am an entrepreneur. First an entrepreneur then a doctor, first an entrepreneur then a trainer. आप मेरे को पैसा दो फिर दिलो जान हाजिर है आपके लिए।
उधारी के कस्टमर की सर कंप्लेंट भी बहुत ज्यादा रहती है।
तो वो पैसा नहीं देने के लिए दुनिया भर की कंप्लेंट्स निकालेगा वो, इसमें ये ठीक नहीं था, इसमें वो ठीक नहीं था, ये था वो था।
हाँ।
अरे Business Model ही गलत है, क्यों फंसे हो इसमें?
सर हमने उसमें एक किया है सर, मेरे कुछ प्रोडक्ट्स हैं जिसमें साइट देना कंपलसरी है, जैसे हमारे कुछ वाटर प्यूरिफायर हम रिटेल काउंटर्स पे डालते हैं, तो उसमें सर हमने सीडी जो हम देते थे हमने सीडी बढ़ा दिया, थोड़े से रेट बढ़ा दिए और बाद में फिर हमने सीडी बढ़ा दिया। भाई, अगर आप तीन दिनों में पेमेंट कर रहे हो तो आपको इतना सीडी मिल रहा है, आप आपका सोचो क्या करना है।
हम्म। हम्म।
वो मोस्टली वो हाथों हाथ चेक दे देता है, क्लोज कर देता है, उसको उतना से उसका प्रॉफिट दिख जाता है। हमने तो रेट बढ़ा दिया, उसको पता भी नहीं चले, और उसमें थोड़ा सा फायदा हुआ है हमारा सर।
हाँ। मेरा क्या तो अगेन इसी, इसी इसको एक करके भाई ऐसे लोगों के साथ धंधा करो जो तुम्हारा दर्द समझे, जो तुमको एक्सप्लॉइट कर रहा है, जो तुम्हारा शोषण कर रहा है, जो तुमसे बंधुआ मजदूरी करवा रहा है और तुमको फंसा के रखा है कि पेमेंट मांग लूँगा तो अगला ऑर्डर नहीं मिलेगा। अरे ये क्या हुआ भाई, तुम उसके गुलाम हो क्या, नौकर हो क्या, उसके बंधुआ मजदूर हो क्या कि अरे पेमेंट मांगने में डर डरते हैं कुछ लोग। अपना अब खुद पेमेंट पूरा किया हुआ है पर अपना पेमेंट मांगने में डरते हैं।
तो ये कैसा क्लाइंट है भाई और ये कैसा धंधा है और किस प्रकार के एंटरप्रेन्योर हो तुम? मैं तो बात ही नहीं करता। Fourteen thousand life champions ecosystem account में मेरे आएगा, तब फिर दिलो जान हाजिर है तुम्हारे लिए। फिर customer is the king, all customers are not king, paying customer is king. ठीक है, हर धंधे का मॉडल अलग होता है, पर I I am not bothered about कि कोई यार आ, नहीं सर दो महीने बाद देता हूं तो यार फिर वो किसी और के पास चला जाएगा। जा साले, जिसके पास जाना है जा, जिस ट्रेनर के पास जाना है जा, मैं नहीं हूं ऐसे क्लाइंट ही मेरे को नहीं चाहिए। जा जिसके पास जाना है, जो उधारी में ट्रेनर सिखाता है सिखा, जा उसके पास। मेरा और लक्ष्मण का हम दोनों, क्यों लक्ष्मण, हम लोग नहीं एंटरटेन करते, क्योंकि एक को उधारी दिया तो सबको उधारी देना पड़ेगा।
Yes sir.
पूछो लक्ष्मण से, सर आधा आधा करके देता हूं। अरे भैया मैं उनके साथ काम करता हूं जो पूरा पेमेंट करते हैं, आधा आधा वाला कोई ट्रेनर तेरे को मिलता हो तू जा वहां पे जा, मुबारक हो।
Percent advance.
हाँ, जो पूरा पेमेंट देके आता है, और आप देख रहे हैं मेरा कमिटमेंट, आप देख रहे हैं मेरा नॉलेज, आप देख रहे हैं मेरी क्वालिटी, आप देख रहे हैं, फिर वो आपके ऊपर है कि कितना मेरे अंदर से निकाल सकते हो। फिर वो 499 में मैं पचास हजार का वैल्यू देता हूं। सच्ची बात बोलता हूं, खरी बात बोलता हूं, मेरे चेहरे से इसलिए कॉन्फिडेंस दिखता है क्योंकि जो मैं बताता हूं मैं खुद फॉलो करता हूं। सिर्फ सिर्फ धंधा धंधा बढ़ाने के लिए, नंबर ऑफ क्लाइंट्स ज्यादा दिखाने के लिए अपने धंधे का विस्तार दिखाना धंधा नहीं होता, प्रॉफिट धंधा होता है। और, और मैं और किस तरीके से समझाऊं आपको, profit is business, number of clients is not business.
बहुत सारे लोग हमारे बेस भी चले
जी
हेलो बहुत सारे लोग अपने यहाँ से भी चले जाते क्योंकि हम लोग डिस्काउंट नहीं देते।
हाँ। हाँ, हमारा एक, हाँ कि नहीं सर उनको लगता है, हाँ
हमको ज्वाइन नहीं करते बहुत सारे लोग। तो हम भी उसको राम राम। हाँ।
Because the same system है, नहीं सर वो उसमें कुछ तो मेरी बात रखने के लिए कुछ कर ले। क्यों भाई, तेरी बात रखूंगा तो मेरे को हर एक की बात रखनी पड़ेगी ना। विकी गौतम ने बोला मेरे को सर डिस्काउंट, विकी गौतम को अगर मैंने एक हजार रुपए का डिस्काउंट दिया तो क्या रंजीत बापू ने फिर क्या गलत किया है जो मैं उसको ना दूं डिस्काउंट? पूरा मेरा Business Model ही गलत हो गया। बात एक हजार की नहीं है, बात मेरे Business Model की है, सीधी सी बात। ठीक है, तुमको ऑनलाइन पेमेंट करने में दिक्कत आ रही तो वो मैं थोड़ी रियायत दे सकता हूं कि चल भाई एक दिन का और टाइम दे दिया, पर पेमेंट तो पूरा होगा। अरे नहीं वो किसी और ट्रेनर के पास चला जाएगा।
बहुत सारे कस्टमर ऐसे
हम्म, बोलो लक्ष्मण।
बहुत सारे कस्टमर ऐसे भी होते हैं सर अ, वो बोलते हैं कि सर अ, ये महीने मैं दस हजार देता हूँ और अगले महीने दस हजार करता हूँ। हम उसको सीधा बोलते हैं सर आप अगले महीने तो वैसे भी दस हजार देने वाले हो, ये दस दस हजार अपने पास रखो और अगले महीने पूरा बीस हजार पेमेंट कर दो, एक ही साथ पूरा कर दो मगर फुल पेमेंट कर दो।
हम्म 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 <laughs> क्योंकि उधारी वाला पैसा नहीं मिलता है भाई। जितना पैसा उधारी में है उसका कितना पैसा मिलता है मुझे बताओ, कितना परसेंट मिलता है? उसका पचास परसेंट से ज़्यादा नहीं मिलता, नहीं मिलता। और छह महीने बाद जो बकाया पेमेंट मिले that is equal to zero. अंडा, अंडा है वो।
बिल्कुल सर। किसी काम का ही नहीं होता।
आ, आ, जो है ये आ, बन रहा है। यस रंजीत।
सर मैं आपका दो दिन से ना ड्यूज कलेक्शन के ऊपर अपना इलेवन सेशन है आ, इसका इनर सर्कल में एकदम बढ़िया है वो ड्यूज कलेक्शन के लिए।
हाँ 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 ड्यूज कलेक्शन हाँ ओके
उसमें वैल्यू कैसे ऐड करना चाहिए उसके ऊपर मैंने काम किया है, उसका एक्सेल शीट भी बनाया है, रिकवरी कैसे करना चाहिए, उसका फॉलोअप आपने एकदम डिटेल में दिया है वो इलेवन सेशन में।
हाँ यस हाँ वो इन इनर सर्कल का ना ओवरऑल हमारे इनर सर्कल के जो वीडियोस बन रहे हैं ये पचासों सालों तक कितना बड़ा वैल्यू हम इस दुनिया को दे के जा रहे हैं, हम सब मिल करके।
तो मुझे लगता है इस, हाँ।
इसका श्रेय सिर्फ मैं नहीं लेता हूँ, हम सब मिल करके, क्योंकि आप लोगों के क्वेश्चंस है तभी तो मेरे आंसर्स है ना। ऐसा है। तो गुंजन जी कुछ बैठ के सोचने की जरूरत है भाई। या तो आप अपने सप्लायर का भी पैसा रोको कि बोलो भैया यहाँ से मिलेगा तब मैं आपका पेमेंट दूँगी, ऐसा हो सकता है क्या?
सर हाँ। नहीं हो सकता।
नहीं हो सकता है। और वो कभी करेगा नहीं। वो अगर आप बोलेंगी कि एक महीने बाद पेमेंट करती हूँ, वो क्या बोलेगा आपको?
नहीं, एक महीने बाद ही ले लेना माल।
हाँ, आप बोलेंगे, फिर आप उसको बोलते हैं नहीं नहीं फिर तो मैं किसी और से ले लूँगी, तो वो क्या बोलेगा?
ठीक है, आप और से ले लीजिए।
I rest my case, hence proved. एक वकील के रूप में जज साहिब, ये मेरा अंतिम जो है ये मेरी दलील थी। अब आप फैसला कीजिए क्या सही है और क्या गलत है।
सुधार की बहुत आवश्यकता है।
आप, आप बोल के देखिए ना कि नहीं नहीं आप, मैं तो दो महीने बाद ही पेमेंट करूँगी, हमको पेमेंट लेट मिलता है तो, और अगर आप नहीं देते तो मैं किसी और से लूँगी। वो सीधा बोलेगा ठीक है मैडम किसी और से ले लीजिए। उसको नहीं करना आपके साथ फिर काम, उसको क्लैरिटी है अपने धंधे की। पर हम उससे नहीं सीखते, हम अपने उन मूर्ख कॉम्पिटिटर के साथ सीखते हैं जो खुद भी डूब रहे हैं और हमको लगता है कि मार्केट का ट्रेंड ही ऐसा है।
जी।
सर इससे निकलना एक मतलब एक बहुत हिम्मत चाहिए पहली बात तो, क्योंकि मैं तो नया हूँ, ठीक है, मैं भी कोशिश करूँगा इससे निकलने के लिए, लेकिन काफी सारे लोग जैसे मैं मैं और भी काफी सारे लोग होंगे जो फंसे होंगे, मतलब लगातार चल रहा होगा ये रूटीन।
भैया देखो, जो पैसा फंसा है ना, साफ बात बताऊं, जो पैसा फंसा है ना तुमको मिलने वाला नहीं है, तुमको नहीं मिलेगा, मैं बता रहा हूं तुमको।
हम्म।
मैं कोई पॉजिटिव स्पीकर, इसका मतलब ये नहीं कि मैं झूठ बोलूं तुमसे।
हम्म हम्म हम्म।
पॉजिटिव स्पीकर मतलब जो सच्ची बात बोले और जो सही डिसीजन। जितना तेरा पैसा फंसा है ना विकी, तेरे को कुछ नहीं मिलने वाला है, और थोड़ा बहुत मिल भी गया तो वो नहीं के बराबर है।
हम्म।
गुंजन जी, कुछ नहीं मिलता, उधारी का पैसा नहीं मिलता, नहीं मिलता, उधारी का पैसा नहीं मिलता। और जो पैसा delayed payment is no payment, क्योंकि वो घप से खत्म हो जाता है। जो आपका इतना प्रेशर तब तक बढ़ चुका रहता है आप पे।
सर हमारे बिजनेस में एक चीज और है, जैसे मान लो कोई एग्जाम की निकली हुई है वैकेंसी, तो उसमें जब बुक्स की डिमांड होती है तो कई काफी काफी ऐसे शॉप ऐसे वो हैं होलसेलर जो एडवांस में भी पेमेंट जमा करवा के माल को पहले बुक करवाते हैं, लेकिन वो तभी होता है तब जब सीजन होता है।
आप सीजन हो चाहे ना हो, आप एडवांस पे काम कीजिए और आपके प्रोडक्ट में इतना दम होना चाहिए, आपका ऐसा ब्रांड वैल्यू होना चाहिए, स्टूडेंट्स के बीच में आपकी ऐसी ये होनी चाहिए कि वो, वो जो है वो बाध्य हो जाए।
सर
जिस प्रकार से आपका कस्टमर, आपका सप्लायर आपसे ये लेता है, उस प्रकार से आप
सर सिर्फ एक ही यही सर यही पॉजिटिव बात है कि हमारी ब्रांड वैल्यू है ना, वो स्टूडेंट्स के बीच में बहुत मतलब पॉपुलर है, वो मुंह से मांग करके लेते हैं बुक्स, डिमांड हमारी सिर्फ नाम से रहती है।
हम्म। बस। हम्म। और और आपको क्यों अब डिस्ट्रीब्यूटरशिप की जरूरत है? आप डायरेक्ट स्टूडेंट को भी आप अपना एक सिस्टम बनाइए, ऑनलाइन डायरेक्ट जो है स्टूडेंट्स को भेजिए किताब, क्यों आपको किसी डिस्ट्रीब्यूटर की जरूरत है?
वो ये कोरोना के बाद से ऑनलाइन की डिमांड में भी बहुत फर्क आया है, बहुत ज्यादा इसमें चेंज आया है।
हम्म। तो अब ये डिस्ट्रीब्यूटर और डिस्ट्रीब्यूटर और सीएल, हम्म, अब आप चेंज कीजिए, ये अच्छा मौका है कोरोना का कि अपना बिजनेस सिस्टम चेंज कर लो।
तो वो चीज मुझे प्लस लग, वो प्लस पॉइंट लग रही है। हम्म।
उधारी का पैसा कभी नहीं आता। क्यों? क्योंकि जब तक वो उधारी का पैसा आता है एग्जैक्टली उतनी उधारी और हो जाती है, और उधारी का पैसा नहीं आता मैडम, वापस नहीं आता। वो चाहे हमारा ट्रीटमेंट का धंधा हो,
साल साल भर लग जाता है, दो दो साल भी हो जाते हैं कई बार, कई बार ये भी होता है, डूब भी जाता है।
नहीं, नहीं मिलता वो पैसा। वो पैसे को भूल जाइए। अभी भी जो पैसा आपका मार्केट में है ना, आपको सिंप्लीफाई कर रहा हूं, उस पैसे को भूल जाओ, वो आपको नहीं मिलने वाला है, क्योंकि गलत लोगों के साथ धंधा कर रही हो, वो नहीं मिलेगा। मतलब मिल भी गया तब तक दूसरी उधारी हो जाएगी, मतलब कुल मिला के उतना पैसा कभी नहीं मिलने वाला आपको। अब मॉडल चेंज करो और नया धंधा शुरू करो, उस पैसे का मोह छोड़ दो।
जी जी सर।
उसका मोह छोड़ दो। गुंजन जी, उस पैसे का मोह छोड़ दो, वो आपको नहीं मिलेगा।
जी सर।
ना वो ग्रो करेंगे, ना आप ग्रो करेंगे। और आपका मूर्ख कॉम्पिटिटर तो है ही, भेजता है, भेजने दो साले को, भेजने दो उधारी में।
जी सर।
हम तो नहीं करते भैया काम, चार सौ निन्यानवे दो ऑनलाइन जब <coughs> हम तो कैश भी नहीं लेते।
हम्म।
नहीं सर कैश में जीएसटी की बात करते हैं कुछ फालतू लोग, नहीं सर कैश में देता हूँ वो जीएसटी लग जाता है वो। नहीं भैया जीएसटी इंक्लूडेड है, चार सौ निन्यानवे देना है तो दे, नहीं तो भैया मेरे को बात नहीं करनी तेरे से। नहीं सर तो फिर वहां पे तो मेरा दो सौ निन्यानवे का भी एक और, अरे तुरंत जा और कर वो दो सौ निन्यानवे वाला को, तुरंत जा, तुरंत जा, वो दो महीने बाद तुरंत निकल, तू निकल इधर सामने से, मेरे को नहीं चाहिए तू, अब तू चार सौ निन्यानवे भी देगा ना मेरे को नहीं चाहिए तू, तू निकल, तू निकल, वो जा ट्रेनर के पास जो खुद उधारी करके सिखा रहा है कि उधारी करना चाहिए, उस ट्रेनर से सीख तू।
जी।
जो ट्रेनर खुद उधारी पे काम करता है वो साला क्या सिखाता होगा। मैं किसी ट्रेनर की बुराई नहीं कर रहा,
जी।
जो खुद उधारी पे काम कर रहा है ट्रेनर वो क्या सिखाएगा? तो उसकी कथनी और करनी में भेद होगा कि नहीं होगा? वो उस अथॉरिटी के साथ बोल सकते हैं क्या जैसे मैं बोलता हूं?
जी
डोंट, इस बात से डरिए मत कि मेरा उधारी का धंधा, खुश हो जाइए कि मेरा उधारी का धंधा किसी और की उधारी में ट्रांसफर हो गया। मैं वो धंधा <laughs> मैं वो धंधा करूंगी जो नकद का होगा, कम होगा लेकिन प्रॉफिट ज्यादा होगा।
जी सर ये
अब profit is business not supply.
Ji sir.
और ऑनलाइन में जाइए, ठीक है, और स्टूडेंट का यहाँ ऑनलाइन में जहां तक अभी मैं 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 कहाँ बैठा हूं उससे कोई फर्क पड़ता है क्या आपको? आप कहाँ बैठी हैं, कहाँ पूरे देश भर में, पूरे दुनिया भर में मेरे स्टूडेंट्स रहेंगे। एडवांस में पैसा जमा करते हैं और फिर मेरी दिलो जान हाजिर है उनके लिए। कई लोग मेरे को क्रिटिसाइज करते हैं, अरे बिना पैसे के बात नहीं करता। हाँ भैया नहीं करता बिना पैसे के बात में, पसंद है तो बोल, नहीं तो जा। Not everyone is happy with me. अरे नहीं सर वो तो तीन तीन हजार करके चार महीने में लेते, मुझे पता है साला पहले महीने वो तीन हजार देगा, उसके बाद कभी नहीं देगा वो पेमेंट।
हाँ सर, जब पेमेंट लेने जाते हैं दूसरे कंपटीटर की बड़ाई करते हैं और उनका दिखाते हैं, ये देखो इतने इन- इनका हमने इतने का माल लिया, ये देखो इतने का लिया, ऐसे ऐसे प्रूफ दिखाते हैं।
हाँ हाँ हाँ, वो मूर्ख है कॉम्पिटिटर वो जो दे रहा है। तो क्या हम मतलब मूर्खता में कंपटीशन कर रहे हैं हम लोग? तो
जी सर।
कौन कितना बड़ा मूर्ख है जो ज्यादा उधारी में काम कर रहा है। आज बहुत ही दो टूक बातें बोल रहा हूं मैं गुंजन जी, पर जो जो सच है वो बोल रहा हूं, और सच हमेशा कड़वा होता है, और सच आपसे वही बोलेगा जो आपका शुभ चिंतक है।
जी।
तो मेरे ख्याल से अपन एक काम करते हैं, आप इस पे काम कीजिए, आप इस पे थोड़ा सोचिए, अपना एक मॉडल बनाइए, क्योंकि आपके धंधे की बारीकियाँ आप जानते हैं।
जी सर।
मैं एक ओवरऑल डायरेक्शन आपको दिया, ठीक है, इसके बेसिस पे क्या एग्जैक्टली करना है नहीं करना।
जी सर।
मत डरिए कि उधारी का धंधा कोई और लेता है तो वो जैसा आपको पेमेंट नहीं करता वैसे उसको पेमेंट नहीं करेगा। मत डरिए, मत डरिए,
जी सर।
मुझसे सीखिए, अपने सप्लायर से सीखिए। बात पांच सौ रुपए, पांच सौ, चार सौ निन्यानवे, पांच सौ रुपए और चार सौ रुपए में क्या फर्क है? सौ रुपए छोड़ के अगर मेरे को स्टूडेंट मिलता है, चार सौ तो मिल रहा है ना, ये सोच के अगर मैं ले लूं। पर नहीं, हम नहीं, अगर पांच सौ है ना, फोर नाइनटी नाइन है तो फोर नाइनटी नाइन है। एक दो सीनियर, एक अंकल जी कोई थे सीनियर, नाराज हो गए, बोले मार्केट ऐसा थोड़ी चलता है। मैं बोला मेरा मार्केट तो नहीं चलता। बोले वो ट्रेनर है, वो तो बोल रहा है कि अभी फ्री में करो, एक महीने के बाद। मैं बोला तुरंत जाइए अंकल वहां पे, तुरंत जाइए, तुरंत जाइए प्लीज, मेरा पीछा छोड़िए क्योंकि मुझे बहस भी नहीं करना है आपके साथ। बोले आप बहुत घमंडी है। मैं बोला मैं घमंडी नहीं हूं, मेरा Business Model है जिसपे मैं कायम हूं, जो आपको घमंड लग रहा है। मैं घमंडी नहीं हूं, पर मैं मूर्ख भी नहीं हूं। मेरा मूर्ख नहीं होना आपको घमंड लग रहा है तो I am sorry. कोई मूर्ख जो आपको लग रहा है कि घमंडी नहीं है, आप उसके पास जा सकते हो। एक अंकल जी बहुत नाराज हो गए थे। तो मेरे ख्याल से आ, बहुत कुछ सोचना है अपने को, बहुत कुछ अपने इसमें। तो विकी तुमको भी बहुत कुछ सोचना है। और ये उधारी का धंधा एक तो बंद ही करो, क्योंकि इसमें तुम्हारी ग्रोथ नहीं है, डूबते जाओगे, कांस्टेंट प्रेशर में रहोगे, टेंशन में रहोगे, हेल्थ खराब होगी, फैमिली पे चिड़चिड़ाओगे, फैमिली लाइफ खराब होगी, इसके इसके साइड इफेक्ट्स, इसके आफ्टर इफेक्ट्स बहुत खराब रहते हैं उधारी के धंधे के।
जी सर।
लाइफ के एंजॉयमेंट खत्म हो जाती है, क्वालिटी ऑफ लाइफ खत्म हो जाती है। मेरी तरह लाइफ एंजॉय करो, दो टुक बात बोलो, खरी बात बोलो, फैमिली के साथ एंजॉय करो, खरा धंधा करो, प्रॉफिट का धंधा करो, नकद का धंधा करो। आपको लगेगा कि थोड़ा धंधा कम है पर आपका प्रॉफिट ज्यादा रहेगा,
जी sir.
And profit is business, right. तो आप सबकी इजाजत से इस डिस्कशन को खत्म करें यहां पर। हम्म, गुंजन जी, विक्की भाई, रविंद्र भाई, दूसरे रविंद्र भाई, रंजीत बापू, लक्ष्मण भाई, तो मेरे ख्याल से आज के लिए पर्याप्त डोज हो गया, ओवर
काफी सर, काफी यूजफुल रहा ये तो मतलब।
ओवरडोज हो गया। रविंद्र खेड़कर जी, आपको भी कुछ बातें मैंने शायद कही जो आपको शायद चुभी होंगी, पर जो सच है एक बड़े भाई की सलाह मैंने दी है आपको, प्लीज अदरवाइज।
नहीं सर, थोड़ा मैं कंसेप्ट रखने में कम गिर गिर गया है ये कि जॉब तो कर रहा हूँ लेकिन इसी साल मैंने ये चालू किया है सर, और मुझे कोई मतलब जैसे अभी इधर ज्यादा बिजनेस में इनकम सोर्स नहीं है, तो मैं ये सोच रहा था कि अगर जॉब छोड़ता हूँ तो आज ही जो फैमिली के लिए पैसा चाहिए वो अभी मेरे पास नहीं है, इसलिए मैं आपसे डिस्कस कर रहा था सर। मतलब
रविंद्र, रविंद्र तू खुद बता, तू क्या बोल रहा है भाई, तू किस चीज को जस्टिफाई कर रहा है खेड़कर, तू किस चीज को जस्टिफाई, तेरे बात में तेरे को ही दम नजर आ रहा है क्या? मैं फिर से वही सब चीजें रिपीट नहीं करना चाहता। जो, जो चीज बेसिकली गलत है, गलत है मतलब इफेक्टिव नहीं है, रॉन्ग बिजनेस प्रैक्टिस है, वो रॉन्ग बिजनेस प्रैक्टिस है। मैं बोल रहा हूं ना भाई, तेरे को क्यों बिजनेस करना है, नौकरी में जाना ऊपर तक, कोई जरूरी थोड़ी है कि आदमी ने बिजनेस करना ही चाहिए, कोई जरूरी नहीं है। पर ये साल भर का कब दो साल हो जाएगा, कब तीन साल हो जाएगा, तू कभी नौकरी छोड़ेगा नहीं, मुझे पता है, क्योंकि नौकरी एक ट्रैप है।
बार लफड़े आते रहे।
तू कभी नहीं छोड़ेगा नौकरी। ये एक साल बोले बस अभी इतने के लिए, मैंने पूछा ना तेरे से कब छोड़ रहा है बता, you have no answer, क्योंकि मुझे पता है और तुझे भी अंदर ही अंदर पता है तू कभी नौकरी छोड़ने वाला है नहीं। किसको हम बेवकूफ बना रहे हैं बेटा? कुछ लोग आज के बाद कभी मेरे से बात नहीं करेंगे, हो सकता है, हो सकता है।
नहीं सर, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा।
<laughs> थोड़ा सोच रविंद्र, थोड़ा सोचो यार, थोड़ा सोचो आप लोग, हम्म, थोड़ा सोचो, थोड़ा डिसीजन लो।
इंस्पायर जरूर जरूर सर।
जरूरी नहीं कि जो मैं, मैंने जो बोला वो पत्थर की लकीर है भाई। मैं एज एन एल्डर मैं अपना ओपिनियन बता रहा हूँ, और जो मेरा इतने सालों का एक्सपीरियंस है, जो मैंने देखा है लोगों को नौकरी प्लस जॉब बोले दोनों मैं साथ-साथ कर लूंगा, उनको जो मैंने सफर होते हुए देखा है, जो उधारी के धंधे वालों को सफर होते हुए देखा है, अनटाइमली डेथ्स होते हुए देखा है मैंने उनको टेंशन में, परिवार को सफर होते हुए देखा है, परिवार को वो सब नहीं मिल पाता जो उस परिवार का हक है, क्योंकि ये भाई साहब उधारी के धंधे में लगे हुए हैं।
वो सब मैं देखा हूँ इतने सालों से। As as a professional, as a health professional, as a doctor, उसके गंभीर हेल्थ के ऊपर में जो परिणाम होते हैं वो सब देखा हूँ। तब जाकर के मैंने खुद का अपना ऐसा Business Model बनाया है। लक्ष्मण को सब पता है।
सर हमारे यहाँ सर हमारे यहाँ का एक एग्जांपल है अ, उनका इलेक्ट्रिश इलेक्ट्रिसिटी का शॉप था वो सब इलेक्ट्रिशियन मटेरियल सप्लाई करते थे।
क्यों लक्ष्मण?
अ, लड़का ही था थर्टी फाइव इयर्स का तो उन्होंने बिजनेस चालू किया था। तो उनका सर तीन लाख का अ, उधारी दिया था उन्होंने कस्टमर को और सडनली उनका बाइक से एक्सीडेंट हो गया और उन्होंने कहीं पे नोट भी नहीं करके रखा हुआ था और सिर्फ उन्हों को उन्हीं को पता था कि किसको किसको दिया है।
हम्म। हम्म।
तो उसमें से सिर्फ अस्सी हजार ही मिला, बाकी का दो लाख बीस हजार रुपये चला गया उधारी में, तो मिला ही नहीं उनका। और जब उन्होंने उनका अ, पूरा अ, जो शॉप था उसका पूरा मटेरियल सप्लाई किया तो सात लाख का पूरा एक्सपेंस बना उनका। तो उनका उतना भरना भी पड़ा, दो लाख बीस हजार गया भी, क्योंकि उधारी का उन्होंने दिया था तो उन- उतना रिकवर नहीं हुआ उनका, किसी ने दिया ही नहीं।
हम्म। बिल्कुल परफेक्ट। और ऊपर से ये कैश वाला जो धंधा है इसके ऑन टॉप ऑफ that कुछ लोग कैश का धंधा करते हैं, जीएसटी काट के ये करके वो करके, कच्चा, कच्चे का धंधा। बाप रे, मेरे को लगता है यार ये क्या, ये कैसे बिजनेसमैन है भाई। उधारी ऊपर से कैश कच्चे में टैक्स बचाने के लिए। वो टैक्स का एक अलग विषय है, <laughs> एक अलग सेशन है उसका, उधारी का, और वो भी कैश, बोले टैक्स नहीं भरेंगे। बट अगेन चलो आज के लिए I think, uh, इतना काफी है। और, uh, आप सब लोग सोचिए, कुछ टफ डिसीजंस आप सबको लेने पड़ेंगे, राइट खेड़कर?
जी सर।
कुछ कठिन निर्णय लेने पड़ेंगे बेटा, नहीं तो क्या होगा। वाघमारे, आपको भी कुछ कठिन डिसीजंस लेने हैं, कुछ अच्छे डिसीजंस लेने हैं। शुरुआत में कठिन लगेगा, लेकिन एक दिन आप मेरे को धन्यवाद दोगे कि अजय सर ने बोला था।
सर
या तो,
डेफिनेटली सर।
एक मंत्र मिल गया।
या तो गलती करके फिर से गलती करके मेरे को याद करोगे कि अजय सर ने बोला था, या फिर एक दिन मेरे को धन्यवाद दोगे कि हाँ, अजय सर ने बोला था।
नहीं सर।
सर एक
सर आज एक मंत्र मिल गया कि अपना उधारी का धंधा कंपटीटर पे शिफ्ट हो रहा है, ये सोच लो।
खुश हो जाओ, खुश हो जाओ, खुश हो जाओ।
सर इसमें से एक सीख मिली, जो भी डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू स्टॉक परचेस करते हैं, एक सिस्टम बना लो कि पंद्रह से बीस दिन का क्रेडिट, वो भी सर्वाइव करे, मैं भी सर्वाइव करूँ, रोलिंग होता रहे उसका भी मेरा भी, और कंसिस्टेंसी में काम होते रहे।
यस,
एंड आजू बाजू वाला रेट गिरा के काम कर रहा है या फ्री में काम कर रहा है, उस पर ध्यान देने से अलावा we are focusing in our qualities, our product quality and hundred percent customer satisfaction को ध्यान में रखते हुए कैसे सर्विस को इम्प्रूव करें और वो कस्टमर्स को भी समझाए, उस पर अगर कंसंट्रेट करते हैं तो ऑटोमेटिकली ऑटो पायलट होना चालू हो जाएगा।
yes, yes, यस। क्योंकि याद रखो मार्केट में अच्छे कस्टमर्स हैं तो पेमेंट करते हैं, उनके साथ धंधा करो।
राइट, राइट,
तुम अच्छे कस्टमर हो ना अपने सप्लायर के लिए, हो कि नहीं हो?
हम्म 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 राइट,
तुम अच्छे कस्टमर हो ना अपने सप्लायर के लिए, मतलब मार्केट में अच्छे कस्टमर्स हैं ना,
हम्म हम्म राइट,
तो अच्छे कस्टमर्स के साथ काम करो। और हमेशा समझो, profit is business, supply, number of customers is not business.
right,
Compete करना है तो खुद के पिछले साल के प्रॉफिट से इस साल का प्रॉफिट बढ़ाओ, अपने आप से कॉम्पीट करो, अच्छे कॉम्पिटिटर से कॉम्पीट करो, मूर्खता में कॉम्पीट मत करो, कौन बड़ा मूर्ख है मार्केट का। इसके साथ ही मैं आज अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूँ। आप बैठ के सोचिए, एक आधा दिन ऑफ लीजिए, बैठ के सोचिए मैं क्या कर रहा हूँ, किस दिशा में जा रहा हूँ, और कुछ अच्छे निर्णय लीजिए, और एक दिन आप मुझे और लक्ष्मण को धन्यवाद देंगे। ये, ये आज की एडवाइस, ये आज का सेशन आपके लिए लाखों का मोल का हो सकता है, वैल्यू का हो सकता है, करोड़ों के वैल्यू का हो सकता है, अरबों के वैल्यू का हो सकता है। मेरा आशीर्वाद आपके साथ में है, मेरी शुभकामनाएँ आपके साथ में है। समय थोड़ा शुरुआत में थोड़ा कठिन जरूर जाएगा, आपके कुछ कस्टमर्स नाराज हो जाएँगे, पर बुरे कस्टमर्स का नाराज होना बहुत अच्छा होता है, ये भी समझिए, ताकि अच्छे कस्टमर्स आप अट्रैक्ट करें, उनके साथ धंधा कीजिए।
राइट.
आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, wish you all the best.
Thank you sir.
Thank you sir, नमस्कार, thank you.
Thank you sir, thank you.